तो आप सभी एलसीएम से परिचित हैं, कोई नया तो है नहीं इसमें, मुझे नहीं लगता कोई नया है। हम्म, ये बताइए मुझे, एक छोटा सा क्वेश्चन है, नन्हा सा है, कि टू थ्री का एलसीएम क्या होगा, क्या आप बता सकते हैं? बताइए। हम्म, मैं पूरी कहानी बताने वाला हूं, थोड़ा सा रुकना, थोड़ा सा ये ओवरलोड हो रहा है, थोड़ा सा हैंग भी कर रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, हमारी कोशिश है सब बेहतर होगा। अगर थोड़ा लोड लेगा तब आप परेशान नहीं होइएगा, सिस्टम है, टेक्निकल चीज़ें हैं, कभी-कभी थोड़ा बफरिंग हो जाता है। तो इसको आप लोग बता लिए जैसे, उस तरह से अगर मैं बोलूं कि फोर और टू का एलसीएम बताइए तो इसका थोड़ा कठिन है, इसमें कुछ नहीं था, सब चर्चा करेंगे पूरी कहानी विस्तार से। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं एलसीएम की। एलसीएम मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, जिसे हिंदी में लघुत्तम समापवर्त्य बोलते हैं, जानते हो कि नहीं? हम्म, लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक, ये सब पढ़े आप लोग? <clears throat> देखिए, महत्तम समापवर्तक का मतलब एचसीएफ होता है, लेकिन इसमें वर्त होता है, मल्टीपल जो है, जैसे पढ़ाया था ना उसमें अपवर्त्य, अपवर्त्य पढ़ाया था ना, उसमें क्या पढ़ाया था? अपवर्तक पढ़ाया था। दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं, जैसे अपवर्तक है वैसे समापवर्तक। समापवर्तक का मतलब एक प्रकार से अगर बात करें तो कॉमन है, ऐसे तो कुछ होगा शायद। आइए अभी आगे चर्चा करेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा। <clears throat> हम लोग को फिलहाल इतना इंग्लिश में ही देखना है, हिंदी में इसे लघुत्तम समापवर्त बोलते हैं, लिख लीजिए। कुछ लोग कहते हैं हिंदी में नहीं लिखते हैं, हिंदी बड़ी कठिन है। लघुत्तम समापवर्त ये ऐसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए अच्छी बात है, जिनको बेसिक पढ़ना है रात के नौ बजे से पढ़ सकते हैं वो। तो दो और तीन का एलसीएम छह हो गया, कैसे आपको पता है? पहले हम रूल पे बाद में चलेंगे, पहले छोटी-छोटी कॉमन चीजें आपको आनी चाहिए। देखिए साथियों, एलसीएम में ऐसा होता है, कोई दो संख्याएं जिनका कोई मतलब कॉमन गुणनखंड ना हो, उनका एलसीएम सदा हमेशा उनका गुणनफल ही होता है। मतलब जो नंबर है उसका कोई कॉमन फैक्टर ना हो, ठीक है। जैसे एक अगर मैं यहां पर और भी देता हूं, कोड नंबर चार मान लीजिए, जैसे मैंने टू लिखा, ये फाइव लिखा और ये सेवन लिखा, इनका अगर हम एलसीएम बोलें तो आप बिना कुछ किए आधा मिनट में बता ले जाएंगे। बताइए, बता ले जाएंगे ना? जवाब तो दे दीजिए, मैं थोड़ा इसमें स्याही भर देता हूं, शर्माइए नहीं। और हाँ, जो नए साथी जुड़े हमारे, वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, आपकी जिम्मेदारी है। और क्लास को शेयर भी किया करिए अपने ग्रुप में, कॉलेज के, कोचिंग के, हर जगह, क्योंकि अगर आप लोग थोड़ा सपोर्ट करेंगे तभी ये गाड़ी आगे बढ़ने वाली है। इसका सबसे पहला जवाब दिया है नेहा मिश्रा जी ने, प्रियंका राज दूसरे नंबर पर हैं, कृष्णा कुमार तीसरे नंबर पर हैं। ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए, इनका एलसीएम सेवन जीरो सेवेंटी होगा। बिना कुछ किए, बिना किसी लाग लपेट के आप गुणा कर दो, बस सिर्फ मल्टीपल कर दीजिए, एलसीएम हो गया। लेकिन ध्यान रहे, ये नियम उन्हीं पर लागू होगा जिनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, यानी कॉमन अपवर्तक नहीं है। जिन्हें हिंदी में बात करेंगे तो जिनके उभयनिष्ठ अपवर्तक नहीं है, हिंदी में उभयनिष्ठ बोलते हैं, इंग्लिश में कॉमन बोलते हैं। ठीक है, आइए देखिए एक और बताइए। जैसे मैंने लिखा वन थ्री फाइव और आ, मान लेते हैं कि मैंने दो लिख दिया। अब बताइए इनका एलसीएम कितना होगा, जरा सोचिए और बताइए कितना होगा। आप समझ गए होंगे कहानी, तो हम आगे बढ़ते हैं। समझ गए इनका एलसीएम कितना होगा, कोई बताएगा? डॉली सर अगर शेयर करेंगे तो सब टॉपर हो जाएंगे। यही जलन तो हमें खा ले रही है, स्टूडेंट में यही प्रॉब्लम है। अभी कोई गंदा सा वीडियो हो, भद्दा सा, उसे जरूर शेयर करेंगे। अभी मैं किसी को गाली दे दूं तो ये सब वायरल कर देंगे, देखो देखो ये मास्टर होके घर आ रहा है। फिर नहीं सोचेंगे कि हम अगर शेयर करेंगे तो सब लोग गालीबाज हो जाएंगे, सब लोग गंदे हो जाएंगे ना, इसको नहीं सोचेंगे। लेकिन पढ़ाई वाला वीडियो कह रही कि अगर शेयर करेंगे तो सब टॉपर हो जाएंगे, हम तो पीछे हो जाएंगे। इसका आंसर ठीक है, सबका गुणा कर लेंगे, एक तिहाई तीन पचे पंद्रह और दूना तीस, कितना आ जाएगा तीस।
कितना आएगा? थर्टी। अगर इनके एचसीएफ की बात करें यहीं पर तो क्या होगा? आप इसको समझ गए ना, इनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है आपस में किसी भी नंबर के, इसलिए इनका सिर्फ और सिर्फ गुणा करके ही एलसीएम निकाल लिया जाता है। ठीक है, आइए आगे अब हम कुछ नए नए तरीके, नए नए तरीके तो नहीं, फिलहाल नए क्वेश्चन पे चलते हैं, आपको अंतर समझाते हैं। आ, इसमें बताइए, जैसे मैंने चार, छः और आठ ले लिया, अगर इनका एलसीएम करेंगे तो क्या इनका डायरेक्ट गुणा करके कर सकते हैं? नहीं। अब मैं कम समय में ज़्यादा पढ़ाऊंगा, बोलूंगा कम, देखूंगा ज़्यादा। आओ इधर देखो, इनमें कॉमन फैक्टर हैं, इनमें जो फैक्टर हैं वो कॉमन है एक दूसरे के। आ, इनका थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूं तब इन पे आता हूं। जैसे वन लिखा, वन के अगर फैक्टर करेंगे तो वन अकेला है ये, इसके आगे नाथ ना पीछे पगा वाली कहानी है, इसके कुछ नहीं है, कोई नहीं। थ्री की बात करें तो थ्री का वन और थ्री दो फैक्टर हैं। वैसे अगर फाइव की बात करें तो ये भी योगी महाराज हैं, इनके भी कोई नहीं है, एक खुदा है भगवान, एक खुद है बस। दो की बात करें तो ये भी ऐसे ही, लेकिन ये लड़के बच्चे वाले हैं, फैमिली वाले हैं, इनके भैया भी हैं, भाभी भी हैं, आजी आजा नाना काकी सब हैं। इनका अगर मैंने लिखा तो इनका वन भी फैक्टर है, टू भी है, फोर भी है। इनका लिखा तो वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, सिक्स भी है। समझते जाइए मैं जो बताने वाला हूँ। एट का अगर लिखा तो वन टू फोर एट। इनमें और उनमें अंतर क्या है समझिए। इनका सिर्फ मल्टीपल करके ही एलसीएम निकाल लेते हैं, डायरेक्ट गुणा करके। क्यों? क्योंकि इनके कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। आप कहोगे काहे झूठ बोल रहे हो संझा सवेरे, वन सब में कॉमन तो है ना। हाँ वन कॉमन है, लेकिन इसकी कोई गिनती नहीं होती है, इनकी कोई गिनती नहीं होती है, इनसे कोई मतलब नहीं होता। एक्चुअली वन से किसी भी नंबर में अगर मल्टीपल कर दें, गुणा कर दें या भाग कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, लेकिन जोड़ा घटाया नहीं जा सकता, क्योंकि एक जोड़ने या घटाने से फर्क बहुत बड़ा पड़ जाता है। तो इसमें कोई कॉमन गुणनखंड नहीं है। अगर इसे थोड़ा और डिटेल में बोलें तो वन को छोड़कर, वन को छोड़कर कोई और कॉमन गुणनखंड नहीं है। लेकिन इसमें भी ऐसा है क्या? रोशनी कुमारी बताइए, रियांक कसौधन, इसमें ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें वन को अगर छोड़ दें तो इसमें देखिए दो सब में कॉमन है। आ, अगर फोर इसमें भी होता संयोगवश तो ये फोर भी कॉमन था, लेकिन गड़बड़ा गया, अब नहीं है।
हम्म, बात समझ में आ रही ना? उसके बाद हम एलसीएम में ये भी देखते हैं जब संख्याएं दो से अधिक हैं, जब दो से अधिक हों तो हम वो भी देखते हैं कि कोई गिनती जो सिर्फ दो में कॉमन हो उसको भी घेरते हैं, ठीक है। तो सिर्फ दो में कॉमन ये फोर है, इसको भी हम घेरेंगे इसे, ठीक है। समझ रहे हो ना आप लोग? अब क्या करेंगे, हमें अगर इनका एलसीएम फाइनल करना है तो क्या करेंगे, जो सब में कॉमन था पहले उसे एक बार लिखेंगे, टू टू टू। उसके बाद जो दो में कॉमन था उसको भी एक बार लिखेंगे, जैसे ये फोर। फिर जो किसी में कॉमन नहीं था उसको भी लिखेंगे। हम्म, समझ रहे हैं ना आप लोग? लेकिन हम किए क्या है पता है, हम लोग तो फैक्टर निकाल रहे थे, क्या ये सही होगा क्या एलसीएम के लिए? ये सही नहीं होगा ना, क्योंकि हम लोगों ने उस तरह के फैक्टर तो निकाले नहीं। उन्हें क्या बोलते हैं, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे ना हम, अगर एलसीएम निकालेंगे तो। हम्म, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। क्या इस तरह से एलसीएम निकाला जा सकता है? क्या इस तरह से एलसीएम निकाला जा सकता है? आप लोगों को लग रहा है? देखिए गुणनखंड भी दो तरह होते हैं, अभी तक हम सिर्फ गुणनखंड बोलते आए हैं, फैक्टर फैक्टर फैक्टर, लेकिन वो दो तरह के होते हैं। कैसे? एक भाज्य गुणनखंड होते हैं, एक अभाज्य गुणनखंड होते हैं। आइए बात करते हैं अभाज्य गुणनखंडों की, ठीक है। इनको यहीं पे छोड़ देते हैं क्योंकि ये लाइन अलग है, मैं इनको कुछ और बताने के लिए लिख रहा था, ठीक है। इनको मैं कुछ और बताने के लिए लिख रहा था। ये अभाज्य गुणनखंड नहीं है, ये भाज्य गुणनखंड है। जैसे अगर हम फोर की ही बात करें तो फोर में हमने देखिए यहाँ पे क्या लिखा था, टू भी लिखा था, फोर भी लिखा था, ये एक दूसरे से कट पिट रहे थे, है ना। तो उम्मीद है कि आप समझे होंगे। इसमें हमने आपको सिर्फ और सिर्फ फैक्टर बताया। एलसीएम की बात करेंगे अभी, थोड़ा रुकिए रुकिए, बताएंगे, वो भी बताएंगे, वो भी बताएंगे, वो भी बताएंगे, थोड़ा रुकिए, सब्र करिए। पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि आखिर एलसीएम का मतलब क्या है, क्योंकि हम जब पढ़ते हैं डिटेल में पढ़ते हैं ना। आइए जल्दी जल्दी से समझते हैं एलसीएम का वास्तव में मतलब क्या है। देखिए जैसे अगर मैंने नंबर लिखा, दो नंबर छोटे छोटे हैं, फोर और एट। अगर हम फोर और एट का एलसीएम आपसे पूछें तो आप सभी बता लोगे ना क्या होगा। अभी अभी मैंने बताया था लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ये होता है एलसीएम का फुल फॉर्म। लीस्ट मतलब छोटे से छोटा, कॉमन मतलब कॉमन यानी उभयनिष्ठ हिंदी में बोलते हैं, मल्टीपल मतलब गुणज। तो वो सबसे छोटे से छोटा गुणज, यानी सीधी सीधी देसी भाषा में बोले तो वो छोटी से छोटी संख्या जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए वही एलसीएम होगी। वो छोटी से छोटी संख्या जो दोनों से विभाजित हो जाए पूरी तरह से, बस वही आंसर है। मिताली सिंह, नेहा मिश्रा, दिव्या तिवारी, रूपेश, ठीक है। तो भैया हो इन दोनों से कट जाए। अगर हम बात करें फोर की तो ठीक है, फोर फोर से तो कंप्लीटली डिवाइड है, लेकिन फोर जो है वो एट से पूरी तरह से डिवाइड नहीं होगा। कहने का हमारा तात्पर्य ये है कि जो फोर है वो एट से इस तरह पूरी तरह डिवाइड नहीं होगा। लेकिन अगर हम एट को ले लें तो भैया एट ले लें तो इनसे दोनों काम चल जाएगा। कैसे? क्योंकि एट में अगर हम फोर से भाग करें तब भी जीरो आएगा, और अगर एट में हम एट से भाग करें तब भी जीरो आएगा शेषफल, यानी इसका आंसर क्या होगा? आठ होगा। बिना किसी नियम के, बिना कुछ किए आंसर आ गया। बताइए आया ना? सभी को आया ना? ठीक है, बिना किसी नियम के कुछ किए हम डायरेक्ट आंसर निकालेंगे। अभी एक और देखिए, जैसे हमने एक नंबर ले लिया फोर और एक नंबर ले लिया ट्वेल्व, बताइए इसमें दोनों में एलसीएम क्या होगा? सोच के बताइए। आइए अभी बड़े बड़े गिनती भी करेंगे, आप लोग ये मत सोचना कि ये बच्चों वाला खेल हो रहा है। हमारी कोशिश है ना हर किसी को समझ में आना चाहिए, बाकी हाई फाई लंबा चौड़ा तो हर कोई पढ़ा देता है यूट्यूब पे ना, वैसे भी हर जगह लोग पढ़ा देते हैं, लेकिन लोग परेशान हो जाते हैं, उनका दर्द और तकलीफ कोई समझ ही नहीं पाता है, जो अंदर ही अंदर खुद को गरियाते रहते हैं, हाँ कि पढ़ा का है नहीं बचपन में, मर का नहीं जाता तू, अब मैथ का है नहीं पढ़ा था। नहीं तो ऐसा नहीं करना बिल्कुल भी। देखिए इसमें वो छोटी से छोटी गिनती जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए पूरी तरह, दोनों से, तो अगर हम देखें तो फोर तो फोर से कट जाएगी पूरी तरह, लेकिन बारह से भी वो गिनती कटनी चाहिए। तो भैया बारह से भी अगर कटेगी तो वो बारह ही होगी, क्योंकि बारह जो है वो फोर से भी कट जाएगी और ट्वेल्व यानी बारह से भी कट जाएगी। ठीक है, यानी कहने का तात्पर्य यह है कि इसका एलसीएम क्या होगा, वन टू ट्वेल्व होगा। लेकिन रुको अभी थोड़ा सब्र करो, हाँ अगर मैं इसमें थोड़ा बदलाव कर दूं, ऐसे, अब देखना, और मैंने ऐसे लिख दिया भैया, आप बताओ अब इनका एलसीएम क्या होगा? अब बताइए इनका एलसीएम क्या होगा? अब बात अलग हो गई है, वो ऐसे नहीं रह गई, जल्दी बताइए। देखिए अब यहाँ पर जाहिर सी बात है कुछ बात कहानी सब अलग हो गई। अलग इसलिए हो गई है, किस लिए अलग हो गई बता रहा हूं। देखिए तीन गिनती हो गई, वो छोटी से छोटी संख्या इनका एलसीएम होगी जो इन तीनों से पूरी तरह कट जाए, तीनों से बिना किसी नियम के। आप सोच के बताओ एक बार। मान लेते हैं हमने बीस ले लिया तो बीस तो चार से भी कट जाएगी, दस से भी कट जाएगी, लेकिन पंद्रह टंगरी फंसा लेगा, पंद्रह से नहीं कटेगी, कहेगा ना इसको स्वीकार नहीं है, तो बीस नहीं होगा। अगर हम तीस ले लें, ये लोग जो साठ और डेढ़ सौ पे जा रहे हैं, इन लोग की आंखियां बंद है का? हम्म भाई तीस लेके ट्राई कर लो, क्या तीस नहीं कटेगा क्या? नहीं, इनकी आंखियां खुली हमारे बंद है। तीस नहीं कटेगा, क्यों? तीस इससे कट जाएगा, इससे कट जाएगा, लेकिन फोर से थ्री जीरो थर्टी कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा। फिर कौन होगा? इसमें लफड़ा इस बात का है कि दो संख्याएं सम है, एक विषम है, इसलिए ये आसानी से नहीं होने वाला ना। तो इसमें बिल्कुल नरेश जी बता रहे हैं, शिवानी चौरसिया, शिल्पा केसरवानी, हिमांशु शुक्ला, ठीक है, साठ हो सकता है। क्या साठ के नीचे भी कोई हो सकती गिनती? हम मान लेते हैं चलिए साठ है, इनका एलसीएम क्या होगा? साठ। अब इनको हम पारंपरिक तरीके से लगाते हैं, जो इनका धर्म है, धर्म कर्म जैसे होता है, आइए उस तरह से करते हैं। गुणनखंड विधि, अभी तक तो ये कोई विधि नहीं थी, ये बुझौल हो रही थी, हाँ, जैसे पहेली बूझा जाता है, हम लोग अभी तक उत्तर वैसे बूझ रहे थे, लेकिन ये मैथमेटिक्स है, इसमें सिर्फ बूझने से काम नहीं चलने वाला है, इसमें कुछ नियम कानून मालूम होना चाहिए। आइए, हमने लिया फोर, टेन और वन फाइव फिफ्टीन, इनके सभी के हम अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। हम्म, क्या लिखेंगे? प्राइम फैक्टर लिखेंगे। प्राइम फैक्टर और फैक्टर के बारे में हम आपको थोड़ा सा बताएं कि ना बताएं, जाने दीजिए, बाद में बताएंगे। चलिए, तो इनके प्राइम फैक्टर क्या होंगे? दो गुणा दो, इनके क्या होंगे? दो गुणा पाँच, इनके क्या होंगे? तीन गुणा पाँच, है ना, होंगे कि नहीं? अब क्या करेंगे, हमें क्या करना है, इनमें एलसीएम लेना है। तो हम ये कोशिश करेंगे जो नंबर पहले तीनों में कॉमन है उसको पहले घेरेंगे। क्या कोई गिनती तीनों में कॉमन है?
कोई तीनों में कॉमन है? मनोज बताइए। नहीं कॉमन है, तीनों में कोई गिनती कॉमन नहीं है, लेकिन जो दो में कॉमन है उसको घेरेंगे फिर, मतलब ऐसे ऐसे घेरेंगे ऐसे, ठीक है। ये हो गया। अब पांच भी दो में कॉमन है, इसको भी घेरेंगे, जो जो मैंने घेरा है उसको लिख देंगे, याद रहे एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। अब जो बेचारे छूट जा रहे थे, किसी की पार्टी में शामिल नहीं थे, इनको भी लिख लेंगे, ये दो और ये तीन, दो पंचे दस, दूना बीस, तिहाई साठ, ये हो गया आंसर। इस तरह से एलसीएम किया जाता है जब तीन गिनती दी गई हो। मैंने तो सबसे पहले तीन गिनती बता दिया, पहले इसको नहीं बताना था वैसे, ठीक है। अगर यहीं पर दो गिनती दी गई होती तो आइए दो गिनती वाला पहले बताता हूं। जैसे मान लेते हैं बारह दिया गया होता और अठारह दिया गया होता, तो बारह और अठारह का कैसे करते, एक मिनट के लिए देख लीजिए। पहले बारह के गुणनखंड करेंगे, दो दूना चार तिहाई बारह, ये अभाज्य गुणनखंड कहलाते हैं। हम्म अभाज्य गुणनखंड और गुणनखंड में आखिर क्या अंतर है? आप कहोगे इतना कलश चिल्लाए जा रहे हो लेकिन अंतर नहीं बताए अभी, तो एक दिन में बता देंगे तो अगले दिन का हमारी शक्ल देखने आओगे। हम्म जरूरी है ना, अकेले रात में क्या दीवालों से बात करें, आना जरूरी है। आइए देखिए, ये दो तिहाई छह त्रिक अठारह, बताएंगे बताएंगे। ये क्या हुए, इसके फैक्टर हो गए। अब इनको मैं मिटा सकता हूं इधर साइड से, तभी इनकी रोशनी दिखेगी, नहीं तो ये बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा फैलाए हैं, उनका दिख नहीं रहा है। इनका आंसर कुछ लोग फटाफट कमेंट कर रहे हैं, छत्तीस आ रहा, ठीक है। देखिए मैं बताता हूं जो मुख्य बातें हैं उस पर आता हूं। समझिए, समझने की बात यह है कि इनमें जो दोनों में कॉमन है पहले वो नंबर हम पकड़ेंगे, ठीक है। तो अगर आप देखिए तो दोनों में कॉमन टू है। अब ये टू बेचारा अकेला है, इसका कोई जोड़ीदार है ही नहीं। ये थ्री भी जोड़ीदार है, तो यहाँ पर लिखेंगे एलसीएम, जो दोनों में कॉमन था उस जोड़े से एक एक निकाल लेंगे, इसमें से एक दो ले लिया, इसमें से एक तीन। फिर जो कहीं कॉमन नहीं था उसको भी लिख लेंगे, जैसे ये दो बचा था अकेला, ये तीन, दो तिहाई छह त्रिक अठारह दूना छत्तीस, कितना आ गया थर्टी सिक्स। ये तो एकदम आसान वाला था ना। अभी एक चीज और बताएंगे, आप मुझे ये बताओ भैया, ए रजल जी बताओ तो इधर, अगर यक्स और यक्स स्क्वायर का एलसीएम बोले तब क्या होगा? हाँ गिनती वाला तो बता ले रहे हो खटाखट फटाफट, इसको भी जानो, ये भी आपके देश के नागरिक हैं, बताइए।
और आप लोग अभी तक क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, क्या चाहिए? मतलब आरती वारती उतारना पड़ेगा तब करेंगे का। सभी जितने भी साथी जुड़े हैं नए पुराने, अगर अभी तक वो pvrstudy परिवार को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब कर लें और शामिल हो जाएं साढ़े तीन लाख साढ़े तीन लाख लोगों की संख्या में। आपको पता है pvrstudy के तीन चैनल चलते हैं अलग अलग कैटेगरी के, जिसमें से सबसे बड़े चैनल में साढ़े तीन लाख के लगभग में सब्सक्राइबर हैं, मतलब स्टूडेंट हैं एक प्रकार से। अच्छी बात है, आप लोगों का प्यार है, सपोर्ट है। चलिए, इसका आंसर अगर कोई दे रहा है तो वो गलत दे रहा है। आ, इसका आंसर जितने लोगों ने दिया सब गलत दिया है। मानवेंद्र सिंह ने सबसे पहले बताया है, और अनुपम का भी गलत है, रियांग का भी गलत है, डॉली का तो बिल्कुल एकदम 110% गलत है, नेहा मिश्रा का सही है, बहुत अच्छा, वेरी गुड, नेहा मिश्रा बिल्कुल सही है। और नेहा नाम की वर्मा जी भी हैं, इनका गलत है। नेहा गौतम का भी गलत है। अब बोलेंगे ही नहीं किसी का। चलो आगे इधर आओ। इसका करेक्ट आंसर एक्स का स्क्वायर होगा, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं अभी क्यों होगा, लास्ट में बताऊंगा, पहले कुछ और बताने वाला हूं। इधर देखिए, गुणनखंड दिख रहा है ना, संख्या, अभाज्य गुणनखंड जिसे बोलते हैं प्राइम फैक्टर, इसे सिर्फ फैक्टर बोलते हैं, सिर्फ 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 मतलब समझ रहे हो ना। आइए आगे बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा और देखते जाइएगा। देखिए साथियों, इसको मैं बताने के लिए अभी बोल रहा था कि बताऊंगा बताऊंगा। हमारी कोशिश है कि आपको 101% समझ में आना चाहिए। अगर आपको नहीं आता तब भी आपको आना चाहिए। अगर मैंने संख्या ले लिया 12, तो इनके जो फैक्टर हैं वो कुछ इधर दिखाऊंगा कुछ उधर। ए भाई चल जा यार, सही से चल नहीं रहा ना ये। जैसे अगर मैंने लिखा one two three four six twelve, तो ये सभी क्या हैं, इनके फैक्टर हैं। देसी भाषा में बोलें तो साधारण तौर साधारणतः इनके गुणनखंड है।
ठीक है, लेकिन इधर जो लिखेंगे वो ऐसा नहीं होगा। इधर देखिए, जैसे मैंने लिखा वन टू थ्री, हाँ, अब फोर नहीं लिखेंगे यहां ना, फोर नहीं लिखेंगे। और क्या, फिर आप कहोगे और तो कोनो नंबर लिखबे नहीं करेंगे, और कोनो नंबर लिखबे नहीं करेंगे। इधर वन टू और टू एक बार और रहेगा, और ये थ्री। इनमें इनमें थोड़ा अंतर होता है, इन फैक्टर को आपस में गुणा नहीं किया जाता है। ये जो अभाज्य गुणनखंड होते हैं उनका मल्टीपल करके उस नंबर को प्राप्त किया जा सकता है। समझ में आया ना? अभाज्य का मतलब ये है कि देखो भैया, ये जो ये फोर है और सिक्स है और ट्वेल्व है, ये भाज्य गुणनखंड है, क्योंकि अभी भी ये किसी संख्या से कटेंगे। समझ रहे हैं ना? ये साधु सन्यासी नहीं बने, मौका मिलेगा तो ये भटक जाएंगे। आइए देखिए ये क्या होंगे, अभी भी ये विभाजित हो सकते हैं, लेकिन ये नहीं होंगे ना, दो किसी से कटेगा और दूसरी अन्य संख्या से, ना ये कटेगा ना ये कटेगा। यही हम आपको बताना चाहते थे। तो जब हम एलसीएम लेते हैं ना, उसमें हम ये वाला गुणनखंड करते हैं, अभाज्य गुणनखंड करते हैं, ठीक है। पवन कुमार, कैसे आप पहचानते हैं, समझ नहीं आया, इसके लिए रोज पढ़ना पड़ेगा। ये भूल चूक से आ गए हो ना, इसलिए नहीं आ रहा है। जैसे पंद्रह है, इसका देखिए क्या होगा, वन थ्री फाइव फिफ्टीन। ये बताइए आप लोग, इसका अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? डबल दो क्यों है? क्योंकि हमें इसका मल्टीपल करके ये प्राप्त करना है। अभाज्य गुणनखंड में हम क्या करते हैं, उसका सबका गुणा करके हमें बारह लाना है। ये कैसे होता है अभी मैं वो भी बता देता हूँ, इसका थोड़ा डिटेल बता देता हूँ, वो भी देख लेना, ठीक है। सबसे पहला जवाब आया है मनोज यादव, ठीक है मनोज, वेरी गुड। आइए, ये दो दो तीन कैसे आया, क्यों आया, कुछ लोग पूछ रहे हैं, बताएंगे, थोड़ा सब्र रखिए, वो भी बताऊंगा। दो बार दो क्यों आया वो भी बताऊंगा। आ, ये पंद्रह का क्या हो जाएगा, वन थ्री और फाइव। कुछ लोगों का सवाल है कि दो बार दो क्यों आया है, ठीक है। जो मैं बताना चाहता हूं वो समझिए। देखिए एक्चुअली क्या है, उसको निकालने के लिए ऐसे भाग करते हैं। सबसे पहले इन्हें दो से भाग करेंगे, तो आप जब दो से भाग करेंगे बारह को तो कितना आएगा, दो से भाग करेंगे बारह को तो छह भागफल आएगा, करके देख लीजिए। और फिर शेषफल जीरो आएगा। शेषफल से कोई मतलब नहीं, क्योंकि शेषफल जीरो ही आना चाहिए, तभी हम भाग करेंगे, अन्यथा करेंगे ही नहीं। इसको फिर से दो से भाग करेंगे तो शेषफल जीरो आएगा, तीन भागफल आएगा। अब ये कि जिससे पूरा कट जाए उसी से काटेंगे, तीन से भाग करेंगे तो तीन एक कम तीन। इस तरह से अब जब ये आ जाएगा तो इसी पे छोड़ देंगे, इसी पे छोड़ देंगे। अब ये क्या हो गया आपका, अभाज्य गुणनखंड हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, प्राइम फैक्टर हो गए जो यहाँ पे मिले हैं, छन के मिले एकदम फिल्टर होके। तो प्राइम फैक्टर ऐसे निकालते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रहे, यहाँ पर हम उसी नंबर से भाग करेंगे जिससे भाग करने पे ये संख्या पूरा पूरा कट जाए, पूर्णतः विभाजित हो जाए। जिससे कोई संकोच रहेगा कि पूर्णतः विभाजित नहीं होगी उससे भाग नहीं करेंगे, ठीक है। समझ रहे हैं कुछ कि नहीं समझ रहे हैं ना भैया? आइए एक और बताते हैं। जैसे इधर साइड में देखिए, इधर साइड में देखिए, जैसे मान लेते हैं कि हमने लिखा यहाँ पर अठारह, इनको हम क्या करेंगे, अब किससे भाग करेंगे पहले ये बताइए। सबसे पहले इसके लिए तो आपको छोटा छोटा बेसिक चीजें आना चाहिए। पहले आपको संख्या की पहचान होनी चाहिए कि ये सम संख्या है, विषम संख्या है, भाज्य है, अभाज्य है, क्या है। तो ये सम संख्या है, अगर ये सम संख्या है तो क्या ये भाज्य है या अभाज्य है? तो ये सम भी है और भाज्य भी है, यानी कंपोजिट नंबर है। तो कोई भी अगर भाज्य संख्या है और सम भी है तो वो दो से पक्का कंप्लीटली डिवाइड होती है। ये आपको बेसिक मैथ में सिखाया गया है। हाँ, दो से कंप्लीटली डिवाइड होती है तो दो से भाग करेंगे तो शेषफल जीरो आ जाएगा, आप सबको पता है। नौ बार जाएगा, दोनों अठारह। अब दूसरी संख्या को देख के पहचानेंगे, पहले उसकी शक्ल देखेंगे प्यार से, चश्मा उतार के, हाँ, कि भैया देखो इनको, ये सम है कि विषम है, भाज्य है कि अभाज्य है। जैसे कहते हैं ना किसी का शादी ब्याह देखने जाते हैं, लोग क्या देखते हैं, देखा है लोग नंगा धड़ंगा है कि सीधा साधा है, मतलब मार काट करे वाले हैं, दोख पाप वाले या सीधा साधा धार्मिक लोग हैं, है ना। हम लोग क्या ही देखते हैं, मतलब किसी प्रकार का गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो इनको देखेंगे तो क्या है ये, ये सम संख्या नहीं है, लेकिन मॉडर्न जमाने में लोग ऐसा नहीं देखते। ये सम संख्या नहीं है, क्या ये भाज्य संख्या है? ये भाज्य है, लेकिन जब हमने देखा कि ये सम नहीं है तब उसी समय हम डिसाइड कर लिए कि अगर सम संख्या नहीं है तो वो दो से नहीं कटेगी, है ना। अगर सम संख्या नहीं है तो वो दो से डिवाइड नहीं होगी, मतलब कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगी, शेषफल आ जाएगा। तो हम इसको दो से भाग करेंगे नहीं, फिर फिर दो से नहीं करेंगे तो किससे करेंगे, तीन से करेंगे। तो तीन से करिए, तीन से भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, तीन त्रिका नौ।
अब उसी क्रम में इसको भी अगर देखें तो ये भी तीन से भाग करने पे कंप्लीटली डिवाइड होगा, वन शेषफल आएगा। ये चीजें ऐसे ही की जाती हैं। अगर हम बात करें 18 का, तो भैया 18 के जो ये फैक्टर होंगे, इसमें जो वन है लास्ट में इसको भी कर सकते हो आप, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये ये भी आ जाएगा, इसमें भी एक बढ़ा सकते हो, लेकिन इससे कोई मतलब होता नहीं है, एक लाइन बढ़ जाती है, वन लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इनके जो ये फैक्टर इस तरह से बन जाएंगे, हाँ ऐसे, ये है अभाज्य गुणनखंड। समझ में आया ना? अफनेहा तिवारी, तुम पढ़ने आती हो कि सबका हाल चाल लेने आती हो? हाँ? आओ बताओ बहनी का हाल है, पढ़त लिखत या नहीं? ये यही करने आती, इनको पढ़ने लिखने नहीं मतलब है। अभी उस दिन पता नहीं क्या ऐसा कुछ हुआ था तो सॉरी और बोल रही थी, आज फिर हाल चाल लेने आ गई। पढ़ लीजिए, ये हो गया ना। हम्म, तो आप लोग एक बताइए छोटा सा, 48 का बताइए, 48 का बताइए, इसका कितना आएगा? 48 के अभाज्य गुणनखंड बताइए सभी बच्चे जल्दी से फटाफट बताइए। देखिए हम शुरू क्या करने वाले थे, हम लोग एलसीएम एचसीएफ में चल रहे थे, जो कि मैंने लगभग शुरू कर दिया है, लेकिन खत्म भी आज ही कर देंगे इस क्लास में। ये नहीं है कि अब ये पाँच दिन नहीं चलेगा, एलसीएम एचसीएफ आज ही खत्म हो जाएगा। सभी को समझ में आ रहा है? कमेंट करके बताइए। हाँ आ रहा समझ में? कुछ लोग जो चुपचाप हमें देख लेते हैं ना, एको बार नहीं बोलते हैं ना, उनके लिए बड़ी बद्दुआ निकलती। अरे कम से कम एक आध बार तो कमेंट कर दिया करो हाँ हम हैं। चलिए वन टू और क्या होगा भाई, फिर से टू होगा, मल्टीपल लगाते जाओ। क्यों? क्योंकि दो से भाग करेंगे चौबीस आएगा, फिर दो से करेंगे तो बारह आएगा, फिर दो से करेंगे दो दूना चार दूना आठ। कुछ समझ में आ रहा है? एक बार दो से भाग करेंगे चौबीस आया, दो से भाग करेंगे बारह आया, दो से भाग करेंगे छः आया, फिर दो से भाग करेंगे तीन आया, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और तीन अड़तालीस।
हो गया ना? दीपिका राठौर, ठीक है, सही है। आनंद, नेहा, ये माहिरा पंडित तुम इतना गंदा सा नाम क्यों बनाई हो? हाँ, इतना बड़ा सा, इतना बड़ा सा। अरे लोगों का नाम है ढंग से, कम से कम देखने में आता है। हाँ, तुम्हारा नाम आ गया तो लगता है तुम्हारे पूरे गांव भर का नाम आ गया उसी में, खींच खांच मिला के। ठीक है, तो ये हो गया, आप समझ गए। हम बात कर रहे थे एलसीएम एचसीएफ की, आप ये सब समझ गए ना। देखिए मैथमेटिक्स ना बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है, एकदम वफादार है, बिल्कुल कुत्ते जैसा वफादार, समझ रहे हो ना। अब कहोगे ये कुत्ता उत्ता की बात कैसे आ गई, क्योंकि सबसे ज़्यादा वफादार कुत्ता ही होता है। उसे आप एक रोटी भले नहीं दे रहे, मार के भगा देंगे, लेकिन अगर आप फिर बुलाएंगे तो फिर आएगा। लेकिन इंसान से बड़ा धोखेबाज दुनिया में कोई जीव है नहीं, उसमें से हम लोग एक हैं, मतलब आप भी हो, हम ही अकेले नहीं। आइए इधर देखिए, हाँ क्या करने वाले थे, एलसीएम और एचसीएफ पढ़ रहे थे। इसमें दो विधि होता है, आप दो विधि से कर सकते हैं। एक है गुणनखंड विधि और एक है भाग विधि। ठीक है, हम सिर्फ आपको यहाँ पे मेथड सिखा रहे हैं, सिर्फ मेथड सिखा रहे हैं, बाकी बड़े बड़े क्वेश्चन अभ्यास प्रश्न वाली क्लास में करवाएंगे। अभी छोटे छोटे दे करके आपको सिर्फ सिखा रहे हैं। मजा आ गई ना। चलिए, तो अभी हम लोगों ने कुछ नंबर्स के एलसीएम किए थे, आपने देखा था, हम्म किए थे ना। अब हम क्या करेंगे, एचसीएफ करेंगे। क्या करेंगे, एचसीएफ। लेकिन एचसीएफ भी शायद बताया था, लेकिन फिर भी देख लेंगे। आइए कुछ नंबर ले लेते हैं, जैसे 24 ले लिया और एक 48 ले लिया, क्योंकि हमें सिखाना एक चीज़ और, जो डीएलएड वाले हैं btc 1st semester के, उनके में ऐसे ही आता है छोटा छोटा, बड़ा हाई फाई नहीं आएगा। हाँ थोड़ा ये हो सकता है स्टोरी के रूप में क्वेश्चन दे दिया, वो अलग बात है, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछेगा ऐसे कि एलसीएम बताए तो, तो कोई कहानी दे सकता है, हाँ, कि फलाने फलाने खेल में इतने लोग शामिल हैं, उसमें इतने लोग दौड़ रहे हैं, इतनी ऐसे ऐसे हो रही, तो वो छोटी से छोटी संख्या बताइए जिससे उनको पराजित किया जा सके, ऐसे कुछ करके कहानी बनाएगा। तो जहाँ छोटी से छोटी आएगा वहाँ एलसीएम निकालते हैं, जहाँ बड़ी से बड़ी आएगा वहाँ एचसीएफ निकालते हैं। वो सब कैसे करते हैं आगे की बात आगे क्लास में करेंगे, पहले हम सीख लेते हैं, ठीक है।
आइए इधर देखिए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे गुणनखंड विधि से, क्योंकि इसमें एक सटीक छोटे में ही कर लेंगे। तो पहले इनके फैक्टर करते हैं सभी के, और एक एक के फैक्टर करने के बाद में फिर उनमें जो भी कॉमन होता है उनको लिखा जाता है, ठीक है, समझ रहे हो ना आप लोग। आओ चलो इधर देखें, इनके फैक्टर कैसे करते हैं वो मैं बता चुका हूँ। दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तीन अड़तालीस, ये मैं बता चुका हूँ। जो सभी में कॉमन है पहले उनको घेरते हैं, ये ये भी कॉमन है। अरे भाई ये दो लिखा है, थोड़ा गंदा हो गया, वो अलग बात है। ये भी तो एलसीएम निकालना है तो एक दो इस जोड़े से लेंगे, एक दो इस जोड़े से लेंगे, एक दो इसमें से लेंगे और एक दो इसमें से लेंगे, ओ सॉरी तीन, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, ये गलत हो रहा है का, दो दूना चार दूना आठ, ये गलत हो रहा है मुझे लग रहा है। अच्छा एक ही बचा है। हम लोग क्या कर रहे हैं, एलसीएम निकाल रहे हैं, एलसीएम निकाल रहे हैं। तो जितने भी जोड़े बने थे उनको तो लिख लेंगे, फिर जो छूटेगा एक, ये बड़ा दयावान होता है, ये किसी को छोड़ता नहीं, भाई तुम भी आ जाओ, हाँ जिनकी शादी ब्याह नहीं हुई उनको भी बुला लेते हैं, इनका कोई जोड़ा नहीं, इनको भी मिला लेते हैं। अब इनका मल्टीपल करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस दूना अड़तालीस, ये आंसर आएगा। ये गुणनखंड विधि से आपका एलसीएम हो गया, ठीक है। इसी एलसीएम को अब हम भाग विधि से करेंगे बगल में, जिससे आपको अंतर समझ में आ जाए। विवेक कुमार चुपचाप क्लास देखिए बस, ठीक है, कमेंट मत करिए, क्लास देखिए, आंसर बताइए जब मैं बोलूं तब बस। इसमें से कितने लोग हैं जो इसको भाग विधि से कर लेंगे? आइए इधर देखिए, छोटके में कर देते हैं। भाग विधि से ऐसे हराई फंदाते हैं, ऐसे भाग विधि से करने के लिए आपको थोड़ा बहुत बेसिक जानकारी चाहिए ज़्यादा। हम इसको उस संख्या से काटते हैं पहले जिससे दोनों संख्या पूरी तरह से डिवाइड हो जाए। सबसे पहले देखते हैं कि ये सम है कि विषम है, भाज्य है कि अभाज्य है। आप सबको पता है ये दोनों अभाज्य संख्याएं नहीं हैं, ये दोनों भाज्य हैं। तो दो से कट जाएंगी, दो से भाग करेंगे तो बारह आएगा, दो से इसको भाग करेंगे तो चौबीस आएगा, दो से इसको भाग करेंगे छः आएगा, इसको करेंगे तो बारह आएगा, फिर दो से भाग करेंगे तीन आएगा, इसको करेंगे छः आएगा। यहाँ बात थोड़ा सा समझने लायक है। अभी तक एक एक गिनती से भाग कर रहे थे और सब कट जा रहा था ना, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है।
क्योंकि अब दो से भाग करेंगे तीन नहीं कटेगा, तो हम भाग तो दो ही से करेंगे अभी भी, तीन नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख लेंगे पूरे इज्जत के साथ, ये थोड़ा काला हो गया अलग बात है। फिर तीन, ये छः कट जाएगा, दो से भाग करने पर तीन आएगा। अब ये सभी देखो तीन तीन आ गए, तीन से कर देंगे, वन वन आ गया। जितना यहाँ मिलता है इनका डायरेक्ट गुणा कर लेते हैं, ये आंसर हो जाता है, बाकी कुछ नहीं करते हैं। ठीक है, जितना यहाँ पर मिलता है इन्हीं का मल्टीपल कर लेते हैं, इन्हीं को क्या बोलते हैं, एलसीएम। कर लेंगे ना सभी। ये भाग विधि से एलसीएम है, ये गुणनखंड विधि से है, दोनों मैंने बगल बगल दिखा दिया। इनका अभी ये पूरा नहीं हुआ, ऐसे इनका उतारेंगे नीचे। भैया देखो चार बार है ना ये, दो आ, चार बार, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह अड़तालीस, ये फाइनल हो गया। यानी भाग विधि से एलसीएम ये इतना होता है, गुणनखंड विधि से इतना फैलाना पड़ता है। एक ए, अब पुराने वाले एक हैं कि नए वाले हैं कोई भाई? देखिए आप लोग क्लास को लाइक करिए, नहीं तो ऐसे मज़ा नहीं आती है, और शेयर भी नहीं करते हैं, बड़ी दुख की बात है ये भी। कम से कम शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों वगैरह में, हम्म, ऐसे थोड़ा कम मज़ा आती है। आगे बढ़ें तो ये हो गया। अब आप लोग को बहुत ज़्यादा नहीं करवाने वाला इसमें, अब हम एचसीएफ की बात करते हैं, इसको तो फालतू में मिटा दिया, धोखा हो गया, नहीं तो मैं इसी में बता देता तो करना ना पड़ता, फालतू का स्याही जाएगी। आप लोग मुझे ये बताइए कि दोनों विधि में से कौन सी विधि अच्छी लगी? गुणनखंड वाला अच्छा था या भाग विधि अच्छा था? अगर गुणनखंड वाला अच्छा था तो आप लोग जी लिख के कमेंट करिए, जी जी मतलब देसी भाषा में गुणनखंड। हम्म, और अगर भाग विधि वाला अच्छा था तो बी लिख के कमेंट करिए, लेकिन बी लिखना है, बी भी नहीं लिखना। हाँ? चलिए देखिए, तो ये हो गया गुणनखंड और भाग विधि हो गया। एलसीएम एचसीएफ ही बताना हमारा तात्पर्य था, चलो एचसीएफ बता देते हैं। ए भाई तुम हट जाए यहाँ से, निकल लो। जैसे नंबर ले लिया 125 और एक नंबर ले लिया 30, इनका हमें एचसीएफ करना है, भाग विधि से भी करना है, गुणनखंड विधि से भी करना है।
गुणनखंड विधि में वैसे ही करेंगे, 125 लिखेंगे, फिर 30 लिखेंगे, इनके फैक्टर करेंगे, 3 से काटेंगे, नहीं कटेगा 5 से कटेगा ये। अब गुणनखंड कैसे करते हैं इसके लिए मैं 2-3 दिन चिल्ला चिल्ला के बताया हूँ, देखे हो जानते हो। इनके गुणनखंड करेंगे, दो तिहाई छः पंचे तीस। हाँ, इसमें एक चीज आसान है, जो दोनों में कॉमन है सिर्फ वही लिखते हैं, बाकी सब छोड़ देते हैं। तो सिर्फ 5 एक इसमें से एक निकलेगा, ये आंसर हो जाएगा बस। बाकी जो कॉमन नहीं है सब जाओ हटाओ भगाओ। ये सरकारी नौकरी हो गई है, जिसका हाईएस्ट नंबर जाएगा उसी को मिलेगा। आजकल तो इतनी लंबी धांधली होने लगी है ना, सरकार चाहती है कि तुम बेरोजगार रहो, किसी की भी सरकार हो, मैं किसी पार्टी की सपोर्ट या विरोध के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, हाँ नहीं तो गरियाने लगो, ट्रोल करने लगो। बेरोजगार रहोगे, 100-200 रुपए देंगे नेताजी, मन जाके धूप में पानी में ताली बजाओगे, कुर्सी खाली नहीं रहेगी। हाँ, अगर रोजगार धंधा रहेगा, कुछ पढ़े लिखे रहोगे तो काहे जाओगे 200 रुपये लेकर के, है ना। जो आदमी हर दिन 2-4 हजार कमा रहा है वो 200 रुपये के लिए जाएगा ही नहीं। सरकार इसीलिए देखो बर्बाद करने पे लगी है। 2019 में वैकेंसी आई थी रेलवे की, एनटीपीसी ग्रुप डी के, आप सबको पता है, लाखों फॉर्म आए थे, जानते होंगे, आपके भी यार दोस्त जानने वाले डाले होंगे। अभी एनटीपीसी का उन्होंने कुछ दिया रिजल्ट वगैरह, उसमें इतना गड़बड़ करा है कि बात करेंगे तो क्लास गड़बड़ हो जाएगी, है ना। तो क्या करेंगे फिलहाल, वो तो उनका काम है, हम लोग तो उनको चुनते हैं ना जो मारने काटने वाली बातें करते हैं, क्योंकि हम लोग पहले धर्म पे विश्वास करते हैं, अपनी जाति पे विश्वास करते हैं, बाद में काम देखते हैं, है ना। धर्म और जाति के नाम पे देश में वोट पड़ता है। तो बात क्या हो रही थी, आइए उधर चलते हैं। ये एचसीएफ था, ये गुणनखंड विधि था, हो गया। अब इधर भाग विधि से कैसे करते हैं, नंबर था 125 और 30। इधर आ जाइए। भाग विधि में जो छोटी संख्या होती है उस संख्या से बड़ी संख्या को डायरेक्ट भाग करा जाता है। तो छोटी संख्या 30 है, बड़की संख्या 125 है, इसको इससे भाग करेंगे। भाग करके देखिए, इनका भाग तो अब आपको देखिए, आप छोटे बच्चे हैं नहीं, इसके लिए आपको जोड़ना घटाना गुणा भाग आना चाहिए, तभी इसको कर पाएंगे। अगर नहीं आता तो फिर गड़बड़ है।
तीस से इसको भाग करेंगे, कहोगे तीस का पहाड़ा आता ही नहीं, कौन मुझे ही आता है, मुझे भी नहीं आता है। गुणा करके बना लेते हैं। पहले तीन का भाग ट्राई करते हैं बारह में, तो तीन का भाग बारह में चार बार जाएगा क्योंकि तीन चौक बारह होता है, इसलिए हम चार से गुणा करेंगे तीस को, तो चार तीन बारह, एक सौ बीस आएगा। मिल गया, बन गया। हम्म, चार बार जाएगा, एक सौ बीस आया, घटाएंगे पाँच आएगा। यहाँ पे एक चीज समझना है, जैसे हम लोग हैं, हम लोग के पापा हैं, मम्मी है ना, लेकिन आने वाली जनरेशन के लिए हम लोग मम्मी पापा बन जाएंगे, है ना, अभी नहीं बने वाला बात है। तो वो जो है वो क्या हो जाएंगे, लड़के बच्चे हो जाएंगे। और फिर अगली आने वाली जनरेशन के लिए जो हम लोग के लड़के बच्चे होंगे वो मम्मी पापा बन जाएंगे। समझ रहे हो ना, ऐसा होता जाता है ना, कुछ समझ में आ रहा है? वैसे यहाँ होता है, पहले ये भाजक होता है, ये भाज्य होता है, फिर शेषफल आ जाता है, अब ये भाजक बन जाता है, कौन, ये भाजक बन जाता है, समझ रहे हैं ना। अब ये भाजक बन जाता है और ये भागफल बन जाता है। अब ये मत कहना कि पापा बच्चे बन जाते हैं और बच्चा पापा बन जाता है, ऐसा नहीं। ये नंबर भाज्य बन जाता है, यहाँ उतार लेते हैं, और जो शेषफल आया रहता है उससे भाग करते हैं, ठीक है। अब पांच का भाग करेंगे इसमें तो कितना आएगा भाई, पाँच छंग तीस सबको पता है, घटाएंगे जीरो आएगा। जब शेषफल जीरो आ जाता है तो उसी पे बंद कर दिया जाता है। ये तो दो या स्टेप में खत्म हो गया, नहीं तो कोनो कोनो कई स्टेप बनते हैं ऐसे। तो जो लास्ट में जिससे डिवाइड हुआ है, जिस संख्या से लास्ट में डिवाइड हुआ वही आंसर होती है। याद रहे यहाँ जो जाता है इससे कोई मतलब नहीं, हाँ, उससे कोई मतलब नहीं है, जो भाजक होता है उससे मतलब होता है। ये वैसे होता है जैसे देखिए एसएससी की कई स्टेप में परीक्षाएं होती हैं, एसएससी सीजीएल आप लोग अगर देते होंगे कोई जानता होगा, या फिर कोई भी परीक्षा देखिए उसमें कई स्टेप होते हैं, तो जो फाइनल स्टेप पास करता है उसी को नौकरी मिलती है। बाकी पहली परीक्षा हम तो सब आजमा लेता है, हाँ, माहौल बनाने जाता है। वैसे यहाँ होता है, ये तो दो ही बार में कट गया, नहीं तो कोनो कोनो चार पांच बार होता है, लास्ट में आंसर आता है। एक से ज्यादा कॉमन हो तो, अच्छा अच्छा, एक से ज्यादा कॉमन हो तो इनका सवाल है डॉली का, ठीक है। इसमें देखिए मैं बता देता हूँ, आइए इधर भी देख लेते हैं। अगर एक से ज्यादा गिनती कॉमन हो तो, ठीक है, इसी में चिपका लो भाई थोड़ा सा बगल में, मुझे लिखना ना पड़े ज्यादा।
फालतू का खर्चा पानी करना पड़ता है। ये देखिए एक नया सवाल बन रहा है, इसको लिखिए सभी, नया सवाल है। यहाँ कोड नंबर है, क्वेश्चन नंबर नहीं है। आ, मान लेते हैं 125, यहाँ पे 150 हो गया, अब तो बहुत सारा कॉमन हो जाएगा। 150 दो से भाग करेंगे पहले 75 आएगा, तीन से भाग करेंगे 25 आएगा, आ, सही जा रहा हूँ ना? दो से भाग करेंगे 75 आएगा, तीन से भाग करेंगे 25 आएगा, फिर पाँच से करेंगे, फिर पाँच से करेंगे। इनको ऐसे करते हैं, गुणा कर लें तो वो संख्या आ जाए। दो तिहाई छः पंचे तीस, पंचे एक सौ पचास, ठीक है। अब देखिए ये कॉमन पाँच है, इसमें भी है। अब इसमें थोड़ा खाया पिया मोटा तगड़ा अलग बात है, इसमें थोड़ा जल्दी में टेढ़ा मेढ़ा हो गया, कुपोषण का शिकार है वो अलग बात है। ये इसमें भी कॉमन है, इसमें भी है। क्यों, यही सवाल था ना, कौन पूछा था भाई? हम्म, लेकिन इनका पूछा एक ही मिला, मतलब दो ही तो हो गया, ठीक है, दो हो गया ना, एक से अधिक भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अब एच सी एफ करेंगे तो जितने कॉमन थे इन दोनों में से एक लिखेंगे, इन जोड़ों में से भी एक लिखेंगे, फाइनल में इसका 25 आंसर आएगा। इसको ऐसे समझ लीजिए जैसे आजकल के नए ज़माने के स्कूलों में पेरेंट्स मीटिंग होती है, तो भाई पेरेंट्स अक्सर प्रथम प्राथमिकता तो माता पिता को ही दी जाती है। अगर किसी के माता पिता कारणवश कहीं दूसरी जगह रहते हैं, दूर रहते हैं, या फिर भगवान को प्यारे हो गए हैं तो फिर अलग बात है, वैसे भगवान ना करे ऐसा किसी को हो। तो माता पिता में से एक ही जाता पेरेंट्स मीटिंग में, जोड़े रहते हैं ना दो, किसी का निमंत्रण शादी पड़ता है, अगर कोई बहुत ज़्यादा खास नहीं है तो दोनों में से एक का चले जाते हैं। और कहीं मौसी के यहाँ है, नानी के यहाँ है, हाँ जीजा सड़वाइन के यहाँ है, तो दोनों चले जाते हैं। समझ रहे हो ना? तो वैसे क्या करते हैं, कितने भी जोड़े बने हो इनके, कितने भी जोड़े बने हो उनमें से एक का एक यहाँ लिखते हैं, दोनों नहीं लिखते हैं, ठीक है। जैसे इसमें दो दो का जोड़ा बना था ना, दो दो का, इसमें से एक यहाँ लिखेंगे। अगर यहाँ पर सोचिए अगर ये तीन होता तो ये तीन का भी एक जोड़ा बन जाता, तीन का भी एक बन जाता, तो यहाँ पर एक तीन और हो जाता। समझ रहे हैं ना? ये ऐसा कब होता जब ये, मैं इसको एक क्वेश्चन बना देता हूँ, पचम पच्चीस या पचहत्तर, ए रुक जा भाई, एक और क्वेश्चन बन जा रहा है, ये लो, ये पचहत्तर हो गया। अब देखो ये आंसर बदल जाएगा। अब अब आंसर बदल जाएगा। अब इनके जोड़े कैसे बने, ये तो ठीक है, ये भी ठीक है, सब ठीक है, यहाँ पे एक तीन और आ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा पचहत्तर। समझ में आया ना सभी को कि नहीं? किसी को कोई डाउट है तो बताइए, ठीक है। किसी को कोई डाउट है? 125 और 150 का एलसीएम निकालिए, का है भाई, इसमें कोई मुसीबत है का नहीं ना? तो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये कौन कहता है कि कामयाबी किस्मत तय करती है? कौन कहता है कि कामयाबी किस्मत तय करती है? इरादों में अगर है दम तो मंजिलें भी झुका करती हैं। चलिए, तो हम लोग एलसीएम एचसीएफ पढ़ रहे थे, आ, फैक्टर, मल्टीपल ना, यही सब तो पढ़े थे। हम्म तो ये बताओ भैया, 18, 22 और 10, इनका एलसीएम क्या होगा? आज कुछ नया पढ़ेंगे, यही पुराना वाला नहीं, कुछ नया पढ़ेंगे। आज का जो टॉपिक है इधर साइड में लिख देता हूं, यहां से देखो। आज का टॉपिक है एलसीएम ऑफ वेरिएबल, वेरिएबल यानी चर पदों का एलसीएम आज हम आपको सिखाएंगे, जो कि बिल्कुल थोड़ा सा अलग है, हाँ, थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है। जैसे अगर मैंने इसका एलसीएम पूछा तो कुछ लोगों ने पटाख दे जवाब दे दिया, हम्म, लेकिन लेकिन तब लग जाती है जब मैं इसकी जगह पर ऐसे खतरनाक रख देता हूं, ऐसे जैसे मैंने कहा कि भैया हो यक्स स्क्वायर और यक्स, इसका एलसीएम बताइए, इन दोनों का एलसीएम क्या होगा? तो आप कहेंगे हे भगवान ये कौन सी मुसीबत है, ये गिनती का एलसीएम तो हम पढ़े थे, दो चार दस बीस, इसका तो गुरुजी बचपन में पढ़ाए थे, लेकिन अब कहो ए बी सी डी का एलसीएम तो ये तो नहीं पढ़े थे। तो हम इसी को आपको पढ़ाने वाले हैं, हमारे साथ बने रहिएगा। टाइम है तो आप अच्छी जगह जुड़े हैं, टाइम नहीं है तो फिर भगवान ही जाने। आइए आगे बढ़े। कृष्णा बहुत अच्छे, अनुपम मौर्य वेरी गुड, जो कमेंट में जवाब दे रहा है उसका नाम हम जरूर लेंगे, ठीक है। तो भैया इनका एलसीएम तो आप लोग कर लीजिएगा, हम इनके बारे में बात करते हैं थोड़ा सा। हम्म, इनका एलसीएम सबसे पहले हम करेंगे गुणनखंड विधि से, गुणनखंड विधि, ठीक है, भाग विधि भी कर सकते हैं, गुणनखंड विधि लगाएंगे पहले। साथियों पहला पद इसमें है x का स्क्वायर, इस पे जितनी घात लगी है इसका मतलब ये उतना बार मल्टीपल है, ठीक है। आइए, अगर सामान्य तौर पर बिना किसी रूल की हम बात करें तो एलसीएम वो नंबर होगी जो इन दोनों नंबर से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। जैसे इसके समकक्ष अगर हम तुलना करने के लिए आपको एक क्वेश्चन दे दें कि जैसे 12 और 18, अगर इनका एलसीएम पूछे तो क्या होगा? आ, मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा कम सही है, 12 18 नहीं बैठ रहा है, 24 इस पे कर लीजिए, 24 भी तो हमें लग रहा है, नहीं नहीं ठीक है 24। इनका एलसीएम क्या होगा? दिव्या राजपूत, ठीक है, और दिव्या तिवारी, वेरी गुड, रंजीत। आइए देखिए साथियों, इनका एलसीएम की अगर बात करें तो एलसीएम का मतलब वो बड़ी से बड़ी गिनती जो इन दोनों संख्याओं से कट जाए, दोनों से, एक से नहीं दोनों से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। तो 12 से 12 तो डिवाइड हो जाएगी, 24 भी डिवाइड हो जाएगी पूरी तरह से, हम्म तो 12 एलसीएम हो जाएगा क्या? हम्म बताइए इनका क्या होगा, 12 होगा कि नहीं? ऐसे नहीं, एलसीएम वो नंबर होगा, आप जानते हो कि नहीं, छोटे से छोटा गुणज जो इन दोनों से कट जाए, इन दोनों से, समझ रहे हो? तो 12 से 12 तो कट जाएगा, लेकिन 12 से 24 कहाँ कटेगा? कट जाएगा, कट जाएगा, बिल्कुल सही, ठीक है। आइए बात करते हैं, इधर देखिए, तो यहां पर भी इन दोनों का एलसीएम वो गिनती होगी जो इन दोनों से पूरी तरह कट जाए। जैसे 2 और 4 का एलसीएम क्या होता है? 4 होता है ना। 2 और 4 का 4 होता है, क्यों होता है? 2 और 4 का एलसीएम 4 इसलिए होता है क्योंकि 2 से भाग करने पर भी 4 कट जाता है, 4 से करने पर भी कट जाता है। लेकिन जो लोग इनका एलसीएम 12 बता रहे हैं उनके लिए थोड़ा बता देता हूं, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं 12 होगा, 12 होगा। आओ देखो, अगर 12 एलसीएम है तो 12 में 12 में अगर हम भाग करें किससे, इस 12 से, तो भैया ये पूरा पूरा कट जाए, तो 12 एकम 12 कट गया, ठीक है, अच्छा है। लेकिन जो एलसीएम आया था 12 आप लोग बोल रहे थे ना, तो 12 में अगर हम दूसरी गिनती 24 से डिवाइड करें तब भी 0 आ जाए शेषफल। क्या इसमें यहां पर ऐसा संभव है? क्या ऐसा संभव है? नहीं ना। तो एलसीएम वो नंबर है जो दी गई दोनों संख्याओं से पूर्णतः डिवाइड हो जाए। तो यहां पर ये 12 कहना गलत होगा, अगर हम कहें 24 तो ये सही है। रूल के अकॉर्डिंग भी करोगे तब भी ठीक है, समझ में आया? तो रूल के अकॉर्डिंग ही चलना है। तो वैसे यहां भी आएंगे, इसमें भी कुल मिला के ये जान लीजिए, अगर दोनों संख्याएं एक ही कैटेगरी के हैं, एक ही जैसे हैं, तो जो संख्या बड़ी होगी वही एलसीएम होता है, जो बड़ी होगी वही एलसीएम होता है, क्योंकि घरे दुआरे जो बड़ा होता है ना वही जिम्मेदार होता है।
समझ रहे हो ना आप लोग? क्यों भाई समझ रहे हो ना? इधर आओ फिर, इनका फैक्टर करेंगे फिलहाल अभी के लिए तो हम। तो फैक्टर का मतलब जितनी घात है उतना बार ये है। ये यक्स अकेला था बेचारा, इसकी शादी ब्याह हुई नहीं है हमारे जैसे, ऐसे रहेगा ये, ज्यादा मत अर्थ निकालिए, केवल इधर देखिए। अब क्या करेंगे, अब यहां पर हम लिखेंगे एलसीएम। हमने आपको बताया था कि सबसे पहले क्या करेंगे, मल्टीपल बनाते हैं जोड़े, मतलब मल्टीपल तो कर लिए हैं, इनके जोड़े बनाएंगे पेयर। इसमें देखिए एक यक्स है, इसमें भी एक यक्स है, जो दोनों में है उसको एक बार लिख लेते हैं, यक्स हो गया। फिर जो बचा है जिसका कहीं कोई मल्टीपल मतलब फैक्टर नहीं है, कॉमन नहीं है, कुल मिला के कॉमन, उसको भी लास्ट में लिख लेते हैं, सबका गुणा कर लेते हैं तो एक्स का स्क्वायर इसका आंसर आ जाएगा। कुछ लोग सोच रहे होंगे इसमें बड़ा लंबा खींच दे रहे हैं ना, थोड़ा फास्ट करें, बोलो हाँ, जल्दी जल्दी बताएं क्या कह रहे हो आप लोग। अगर हाँ तो बोलिए कि जल्दी जल्दी बताइए, बहुत जल्दी जल्दी फटाफट हल कर दीजिए। बताइए इनका एलसीएम बताइए कि जैसे चल रहा है वैसे ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया करिए फटाफट, उसका एलसीएम बताइए। चलिए, नहीं सब नहीं बता रहे हैं। आ, एक है प्रियांशी सिंह, हमें लगता है यही बोल रही हैं कि खूब फास्ट पढ़ाइए, हवा में जाए, हाँ फिर क्या कहेंगे समझ में नहीं आ रहा है। हर्षिता शर्मा, आइए इधर देखिए, कोई कितना भी कहे और कहता ही रहे, लेकिन मैं सुधरने वाला नहीं हूं, मैं अपने अनुसार ही बताऊंगा। इनका भी एलसीएम आपको बताने हैं, ठीक है। नेहा मिश्रा का आंसर आ गया फोर एक्स की पावर फाइव, श्वेता कुमारी, ठीक है। देखिए इसमें तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है, सबसे पहले अगर एलसीएम की बात करें तो हम गुणनखंड विधि से लेके चलेंगे, इनके पहले फैक्टर करेंगे। फैक्टर करना आप सबको पता है, दो और चार का अगर हम फैक्टर करने को कहें तो आप लोग कर लोगे, लेकिन इनके साथ में जो यक्स लगा है उनका भी कर लेंगे, ठीक है। तो दो को हम वैसे ही रहने देंगे, यक्स की घात तीन है, यानी जितनी घातें हैं इसका मतलब ये इसमें उतनी बार शामिल है। यहाँ पे थोड़ा मोटा मोटा समझ लीजिए, अगर यक्स की घात पांच है तो इसका मतलब ये है भैया कि यक्स का इसमें पांच बार गुणा किया गया होगा, ठीक है। अगर यक्स का घात दो है तो इसका मतलब है कि ये यक्स गुणे यक्स रहा होगा। इसी तरह से अगर कहीं y में है y का घात तीन, तो इसका मतलब है कि y गुणा y तीन बार रहा होगा, यानी जितनी घात है इसका मतलब ये उतनी ही बार रहा होगा, ये आप याद रखना, ठीक है। अगर कहीं z की घात नौ है तो इसका मतलब ये z गुणे z गुणे z नौ बार रहा होगा, लेकिन मैं नौ बार लिखूंगा नहीं, अब इतना पागल नहीं हूं, ठीक है।
नेहा वर्मा, ठीक है, हर्षिता वेरी गुड। भाई आप लोग क्लास को लाइक भी करते जाइए, ऐसे मज़ा नहीं आ रही। हम्म, अगर हम ना कहें तो फिर कैसे चलेगा ऐसे। क्लास को लाइक करते जाइए और दोस्तों में शेयर करना मत भूलिए। आधे से ज़्यादा लोग लाइक नहीं करते हैं, क्यों भाई, वजह क्या है? हम्म, ये समझ में आया, लिख लीजिए। तो इनके आंसर पे चलते हैं। देखिए जिन लोगों को आ रहा है उनसे निवेदन है थोड़ा धैर्य बनाए रखें, जिससे आपके ही भाई बहन हैं, हाँ साथी हैं यार दोस्त, इनको भी आना चाहिए। तो थोड़ा सा साथ दीजिए, थोड़ा सा साथ दीजिए बस। इसमें क्या करेंगे भाई, अगर हम फोर का फैक्टर करने को बोलें तो आप कहोगे कि चार को दो गुणे दो लिख सकते हैं, ठीक है मैंने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब यक्स की पावर फाइव को क्या करेंगे, जितनी बार है ये घात उतनी बार हम यक्स को लिखेंगे, इसका सीधा सा मतलब यही है। और मैंने पांच बार लिख दिया। यहाँ लिखेंगे एलसीएम बराबर, पहले इनके क्या करेंगे हम जोड़े बनाएंगे। ये देखो एक दो इसमें भी है, इसमें भी है, एक यक्स इसमें भी है, एक यक्स इसमें भी है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। एक यक्स इसमें भी है, एक इसमें भी है, एक इसमें भी है, एक इसमें भी है। क्या और कोई कॉमन है बताइए, और कोई कॉमन है? फट से बोलिए हाँ या नहीं। नहीं ना, बैटरी लो हो गई है इसकी मुझे लग रहा है। ठीक है मैं लगा लूंगा, यू डोंट वरी। चलो नहीं है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, नहीं है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। चलो तो मैं बैटरी इसका चेंज कर लूंगा फिलहाल के लिए, आप लोग बताते चलिए। निधि तिवारी, ठीक है नहीं है। तो जो दोनों में कॉमन है, जैसे दो, इसको मैंने लिख लिया। एक्स यहाँ पर एक बार, दो बार, तीन बार कॉमन है ना, तो तीन बार तीन जोड़ा बना है तो हम तीन एक्स यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। फाइनल में सबका मल्टीपल कर लेंगे, टू एक्स का पावर थ्री, ये क्या हो जाएगा आंसर। क्यों नहीं, गलत हो गया। ये एच सी एफ करते तो सही था, एच सी एफ ये गलत हो गया, एल सी एम के लिए गलत है। गलत क्यों है? जो कॉमन था वो तो लिख लिया, लेकिन ये कहता है सबका साथ सबका आगे नहीं बोले। जो बचे हुए हैं उनको भी इसमें लिख लिया जाता है, जिनका जोड़ा वोड़ा नहीं बना है उनको भी लिख लेते हैं। ये दोनों यक्स बचे थे इनको भी यहाँ लिख लेंगे। अब यक्स की संख्या तीन दो पांच बार हो गई है, तो ये दो यक्स घात पांच, ये इसका आंसर होगा।
हाँ फिर गलत हो गया आप कहोगे। ये मैंने सब तो लिख लिया, इसको काहे छोड़ दिया भाई? मानते हैं इसका कोई जोड़ा नहीं था, लेकिन इतना बड़ा अत्याचार नहीं। इसको भी लिखेंगे साथ में। हमें क्यों लग रहा है बार बार छोड़ दे रहे हैं, पता है? क्योंकि अक्सर लोग ऐसा करते हैं और फाइनल में आंसर मुझे पता है कितना आएगा, इसलिए मालूम चल जा रहा है। तो ये क्या है, ये भी दो छूट जा रहा था, इसको भी लिख लीजिए, बाद में लिख लीजिए। अब सबका गुणा कर लोगे तो चार एक्स घात पाँच आएगा। कितना आएगा? फोर एक्स का पावर फाइव। इसका हम थोड़ा सा बैटरी चेंज करेंगे, कोई भागना नहीं, ठीक है। आ, हो सकता है एक मिनट के लिए आवाज़ नहीं आएगी तो बिल्कुल घबराना नहीं, हाँ सांसें रोक के बैठे रहना, क्योंकि लो हो गया ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, कब मुझे पता नहीं चलेगा। थोड़ा सा रुक जाना भाइयों एंड बहनों साथ, ठीक है, सही हो गया। बताइए एक बार, कम से कम हाथ तो उठा दीजिए। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, चलो। तो ये समझ में आया सभी को। ये इसका एलसीएम हो गया टू एक्स का क्यूब और फोर एक्स का पावर फाइव, इसका एलसीएम हो गया फोर एक्स का पावर फाइव। अब देखिए एक्चुअली जो इनका एलसीएम है, थोड़ा सा समझना यहाँ पर, इनका जो एलसीएम आया है, अगर मैं थोड़ा डिटेल में जाऊं तो ये एक्स की पावर फाइव आया है। ये क्यों आया है? ये इसलिए आया है कि अगर हम इस एलसीएम में, इस एलसीएम में याद रखना एलसीएम में और एचसीएफ में होता है से, समझ रहे हो, जो एचसीएफ आता है उससे दी गई संख्याओं को डिवाइड किया जाता है एचसीएफ में, लेकिन एलसीएम में दी गई संख्याओं द्वारा उसमें भाग किया जाता है, ये अंतर होता है, ठीक है, क्योंकि ये मल्टीपल होता है, जो एलसीएम है वो फैक्टर होता है, ठीक है, गुणनखंड होता है। तो अगर हम इनको फोर एक्स का पावर फाइव को फोर एक्स का पावर फाइव से डिवाइड करें तो क्या पूरी तरह डिवाइड है? बोलिए, रिमाइंडर जीरो आएगा ना। और यही कंडीशन हम दूसरे वाले नंबर के लिए फॉलो करेंगे, क्योंकि दो नंबर थे। अगर इनको हम दो एक्स का पावर थ्री से डिवाइड करें तो क्या डिवाइड है? नेहा मिश्रा, योगेंद्र सिंह, अगर हाँ, थोड़ा तसल्ली रखिए, मुझे ये बताइए इसमें भागफल कितना आएगा? इसमें भागफल कितना आएगा अगर भाग करेंगे तो बोलो। कुछ लोग काफी छटपटा रहे हैं लेकिन उत्तर नहीं बताते हैं, वो ना उत्तर बताने टाइम ना नानी मर जाती है। और तड़प ऐसे रहे ना कि जैसे बिछुड़ गए हैं बहुत दिन से, कि जल्दी जल्दी पढ़ा दीजिए, बहुत देर लगा रहे हो आप तो भाई। मतलब आए या ना आए उनसे इससे नहीं मतलब है, उनका ये मतलब है कि जल्दी जल्दी।
जिनको जल्दी थी वो चले गए, ठीक है, जिनको जल्दी थी वो चले गए, मैंने किसी ट्रक के पीछे पड़ा था। और दूसरी बात, आपको पता है रोड पे देखते हो जिनको जल्दी होती ना, ट्रक वरक के नीचे घुस जाते बगल से जाके, फिर वो कहीं और पहुंच जाते हैं। इंतजार करने वाली इंतजार करती ही रह जाती है, लेकिन ऐसा ना हो किसी के साथ, भगवान करें आप लोग जल्दी में ना रहें, सकुशल चलें। आइए, नाइन एक्स का पावर नाइन और ट्वेल्व एक्स का पावर टू, अगर हम इनका एलसीएम पूछें तो क्या होगा बताइए नरेश जी, बताइए, बोलिए इनका एलसीएम क्या होगा। हाँ, इसमें कुछ लोग बता रहे हैं कि टू एक्स का स्क्वायर आएगा। सबसे पहला अगर इसमें हम जवाब देखें, आ, मैंने जब से पूछा था तो मनोज का आया था, मनोज के बाद नेहा मिश्रा का आया था और क्यूट फिजा खान, ठीक है, बिल्कुल सही इन्होंने बताया। पहले हम दो बार भाग ले जाएंगे तो चार को पूरी तरह से धराशायी कर देंगे, फिर यक्स का पावर ये फाइव है, गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं, यहाँ पर ऑलरेडी तीन दिया गया है तो तीन में हम क्या जोड़ दें कि पाँच हो जाए, तो वो होता है एक्स की घात दो, तो इस तरह से ये फोर एक्स पावर फाइव हो जाएगा, फाइनल में जीरो आ जाएगा और टू एक्स का स्क्वायर इसका भागफल हो जाएगा। कृष्णा कुमार बेटा अपनी पढ़ाई कर लो बाबू, हाँ कुछ भी हो आप अपनी कर लो, बस लास्ट बोल रहा हूँ और फर्स्ट बोल रहा हूँ। चलो ये कितना हो गया, टू एक्स का स्क्वायर ना, टू एक्स का स्क्वायर, और अगर इसका हम गुणा इसमें कर दें टू एक्स का क्यूब का टू एक्स का स्क्वायर में, तो क्या भागफल वो भाजक का भाज्य डिविडेंड मिल जाएगा कि नहीं? डिविडेंड मिल जाएगा ना? हाँ पांडे जी ये लाइव चलता है रोज, कंफ्यूजन में आप लोग रहते हो, नाम ना बोलो तो कहेंगे ये तो लाइव नहीं है भाई, बड़ी मुसीबत है यार। हाँ ये कोई रोबोट से थोड़ी बन जाती क्लास, मुझे आके ही झेलना पड़ता है। आइए चलिए, तो इसमें मैंने एलसीएम पूछा था, शायद इस क्वेश्चन का भी मैंने आंसर नहीं बताया, आइए इधर भी कर देते हैं। देखिए ट्वेल्व और थ्री का एलसीएम पहले मुझे बताओ आप लोग, पहले तो मैं रूल से चलता हूं, इनको ऐसे ही लिख देंगे, तीन एक्स छः। अब ट्वेल्व का पहले फैक्टर करेंगे, टू टू जब फोर, हाँ दो बार भाग करोगे भाई तो ये इसका फैक्टर हो गया ट्वेल्व का। थ्री वैसे ही रहेगा, थ्री में कोई और मल्टीपल होगा ही नहीं। अभी हमने सिर्फ और सिर्फ गिनती का फैक्टर किया, बस सिर्फ और सिर्फ गिनती का फैक्टर किया, बाकी कुछ नहीं।
छत्तीस का पावर नाइन आ गया इसका आंसर। अनुपम मिश्रा, सॉरी मौर्य, ठीक है अनुपम जी, वेरी गुड। आइए इसमें यक्स का पावर फोर है तो हम एक काम करते हैं, आ, ये छः है तो आपको करना तो अलग अलग पड़ेगा फिलहाल। चलिए फोर है तो इसको यक्स को फोर बार मल्टीपल करिए, ये छः है तो इसमें छः बार करना, याद रहे छः बार, ठीक है। अब जितना बार है उतना बार कॉमन ले लीजिए बड़े प्यार से, आप सबको पता है कॉमन क्या होता है। क्या इसमें कोई ऐसा भी महापुरुष है जिसको कॉमन नहीं पता है? कॉमन कुछ कहेंगे हिंदी में बताओ, हिंदी इसकी और खतरनाक है, तीखी है। हिंदी में कॉमन को उभयनिष्ठ बोलते हैं। अब तुम कहोगे उभयनिष्ठ ये कौन से पंछी का नाम है, तो वो कॉमन की हिंदी है। आइए इसमें कॉमन लेते हैं उभयनिष्ठ। ये थ्री दोनों में है, प्रेजेंट है, टू दोनों में नहीं है, टू दोनों में नहीं है, इसमें है नहीं कहीं। अब यक्स एक इसमें मिल गया, एक इसमें मिल गया, एक इसमें मिल गया, एक इसमें मिल गया, ये इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है। क्या और कोई कॉमन है दोनों में? कुछ लोग कहेंगे जब जो कॉमन नहीं रहता उसको भी ले लिया जाता है तो फिर आखिर कॉमन वॉमन का लफड़ा काहे लगाते हो? इसलिए लगाते हैं कि कोई नंबर को दो बार ना लिखा जाए। दो बार का मतलब कि जो दोनों में डबल है उसको एक से अधिक बार ना लिखा जाए, ये मतलब। अब नहीं है ना, तो हम लिखेंगे यहाँ एलसीएम। पहले जितने कॉमन है, एक थ्री एक्स के चार जोड़े कॉमन है, कितने जोड़े बने हैं? चार। तो जितने नंबर ऑफ पेयर है ना उतने ही एक्स यहाँ पर हम लिखेंगे। नंबर ऑफ पेयर फोर है तो हम फोर एक्स यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, ओके। अब ये दो बेचारे कॉमन नहीं थे और ये भी दो कॉमन नहीं था, ये बेचारा एक यक्स और एक यक्स ये भी कॉमन नहीं था। अब इन सब का मल्टीपल कर लेंगे, ये हो जाएगा आंसर। उम्मीद है सभी समझ गए होंगे, दिल से बोलना बिल्कुल। हम्म, सामने से मैं हटता रहता हूँ, छुपता रहता हूँ। इसमें तीन का गुणा इसमें करोगे छह दूना बारह, नंबर का हिसाब हो गया ट्वेल्व। यक्स की संख्या कितनी बार है भाइयों साथियों? तीन एक चार दो छह बार है। तो गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं तो ट्वेल्व एक्स का पावर सिक्स आएगा। अगर मैं इसका थोड़ा और पोस्टमार्टम करूं विस्तार से तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि किसी भी वेरिएबल्स की कोई घात न दिखने पर उस पर एक माना जाता है। तो ये छह बार है तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं।
चार पाँच छः, हाँ मतलब छः बार ये जोड़ा गया है, तो ये ट्वेल्व एक्स का पावर सिक्स बना है। सभी को समझ में आया तो जल्दी से बोलिए यस यस यस। आया समझ में? हर कोई बोलेगा यस। वंश का कोई डाउट है भैया? डाउट वाली क्लास PVR study ऐप की प्रीमियम सर्विस के साथ है, उपलब्ध है, आप जाके अभी इनरोल करिए, पूछिए, क्योंकि यहाँ पर हजारों लोगों के जिंदगी का सवाल है। मैं डाउट में आ जाऊंगा तो इन लोग की जिंदगी डाउट हो जाएगी। आइए, ठीक है, ये हो गया, लिखिए छापिए फटाफट। एक और इधर साइड में है, इसका आंसर फट से आप लोग बताओ, इसका आंसर बताइए जल्दी से, मैं मिटा रहा हूं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए फट से, जल्दी करिए, बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं कुछ ही सेकंड के लिए हटाऊं। अरे भाई आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे बाबू, ऐसा क्यों है? जो नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तुरंत, देर ना करें, फटाफट जल्दी करें। हो गए? चलिए अब मैं आगे बात करता हूं, उस क्वेश्चन पे चलता हूं जिसका जवाब ठीक है। आइए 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 आइए, मुझे उम्मीद है कि आप लोग सभी कर लेंगे। ये बताइए क्या भिन्नों का एलसीएम बताया गया था कि नहीं? एलसीएम ऑफ फ्रैक्शन बताया गया कि नहीं? इसका आंसर सबसे पहले अनिल कुमार वर्मा जी ने बताया है। अनिल कुमार वर्मा, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे अनिल जी। नरेश जी बिल्कुल अच्छा। पांडे जी बोल रहे हैं कि हम हैंडसम लग रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। आप लोग हम ही को देखो, क्लास का देख रहे हो, हम बढ़िया सा क्या बोले इनको, अब आगे बोलेंगे तब भी गड़बड़ है, जाने दो। चलिए ठीक है, अच्छी बात है, thank you आपको बहुत बहुत। लेकिन ये तारीफ लड़कियों को पसंद आती है, शायद लड़कों को कमी आती होगी, मतलब विशेष रूप से सुंदरता वाली। देखो तारीफ के चक्कर में मेरा गड़बड़ हो गया, तो भाई ये मत करना। ये हो गया नाइन एक्स का पावर ये नाइन और ये ट्वेल्व एक्स का पावर स्क्वायर, मतलब स्क्वायर। इसका आंसर कितना आएगा? कोई बता रहा है कि बारह एक्स, कोई बता रहा है छत्तीस। देखिए एक्चुअली आप थोड़ा सा बुद्धि लगाइए, इसको तो छोड़ दीजिए, क्वेश्चन आंसर क्या है। ये बारह है और ये नौ है ना, इनका एलसीएम वो संख्या होगी जो इन दोनों से पूरी तरह कट जाए, इन दोनों से पूरी तरह कट जाए वही इसका एलसीएम होगी। तो भैया हो अगर नौ ले लो तो बारह, बारह से नहीं कटेगी नौ, हम्म अगर नौ एलसीएम ले लोगे तो, अगर बारह ले लोगे तो बारह नौ से नहीं कटेगा, दोनों से कटना चाहिए, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, छत्तीस आएगा ना, ठीक है। लेकिन अब रूल पे चलते हैं। पहले हम नाइन का फैक्टर करेंगे, थ्री इंटू थ्री, यक्स का पावर नाइन है। साथियों यहाँ पर हम एक जुगाड़ करेंगे, वो क्या पता है, आइए मैं बताता हूँ। इनका हमें एलसीएम लेना है तो हम देखें अगले वाले में जो है कैसे है, यक्स का स्क्वायर है ना, तो इनको भी हम यक्स का स्क्वायर के पद में तोड़ेंगे। ये गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं, आप सबको पता है। तो हमने इनको यक्स का स्क्वायर के पद में किया, भैया ये नौ है टोटल, हमने चार लिख लिया है। अब बाकी बचे हुए पांच इकट्ठे लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। चाहे तो हम यक्स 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 डिटेल में लिखें, लेकिन दस बीस बार लिखेंगे तो बड़ा लंबा खिंच जाएगा, ठीक है। अब इसे कपासिया, ठीक है, कमेंट आ रहा है, इसलिए मैंने क्या किया, इनको थोड़े टुकड़े टुकड़े में रख दिया बस। अब ये कितना हो जाएंगे, दो से, इनका दो का फैक्टर दो से करेंगे पहले, तो दो दूना चार तिया बारह, यक्स का स्क्वायर ऐसे ही रहने देंगे। अब की हमने थोड़ा शॉर्टकट करने की कोशिश किया है, ऐसे भी कर सकते हो। इनका एक जोड़ा बन रहा है, अब दो का तो कोई है नहीं, इनका देखो सीधा सीधा बन गया, इसलिए मैंने इसको दो के पद में तोड़ा था। हम्म, अब लिखिए एलसीएम, जोड़ा एक तीन का बना है, एक यक्स का स्क्वायर का बना है, ठीक है भाई। देखा इधर देखा भैया, इधर आओ राजा, इधर आओ, देखो थ्री कोई जोड़ा है इसका और नहीं बा, अकेला सा है तना सा ये भी। इसका है कोनो इधर साइड में नहीं है, इसका है, बत्ती लेके देखो तब नहीं मिल रहा, नहीं है। यानी जिनका जिनका था उनका मैंने लिख लिया, अब जिनका नहीं है आखिर इनके अंदर भी तो आत्मा है ना, उनको भी छोड़ेंगे नहीं। आइए, इनका जोड़ा नहीं था इनको मैंने लिख लिया, इनका भी नहीं था इनको भी मैंने लिख लिया, इनका भी नहीं था इनको मैंने लिख लिया। यानी ऊपर जिनका जिनका नहीं था उनका मैंने लिख लिया। नीचे में भी देखो या भैया इनका भी दोनों का जोड़ा नहीं है, इनको भी क्या करेंगे, थोड़ी सी कृपा करेंगे इन पे भी। हम्म, सबका मल्टीपल कर लीजिए, तीन त्रिका नौ दूना अट्ठारह दूना छत्तीस, कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स। इनका गुणा करेंगे तो दो दो चार और ये पाँच नौ, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, तो यक्स का पावर नाइन, थर्टी सिक्स यक्स का पावर नाइन। ठीक है, समझ में आया? पता नहीं ये डीएलएड वालों में है भी कि नहीं है, एक मिनट रुकना, मैं थोड़ा सा सिलेबस में देखता हूँ। वैसे है, घबराना नहीं कि फालतू में पढ़ा दिए, हाँ पूरी रात खराब कर दिए ऐसे ही नहीं, रात वाला मजा क्लास में आता है अगर आप दिल से लो तब, समझ रहे हो ना? हाँ, कोई और दूसरा मजा का अगर दिल में ख्याल चल रहा है तो वो नहीं आएगा फिलहाल उतना, लेकिन थोड़ा बहुत तो आएगा ही।
आइए हम देखते हैं पहले पहुंचे कहाँ तक। कुछ चीज़ें बाद में पढ़नी थी जिन्हें मैंने पहले पढ़ा दिया है, तो थोड़ा हाजमोला वगैरह खा के हजम कर लेना अगर गड़बड़ करेगा तो। हम्म एलसीएम एचसीएफ था, कुछ लंबे लंबे नियम थे, इतना बड़ा नहीं था, ये नहीं है आपके डीएलएड में, मैंने पढ़ा दिया, ठीक है, ये गड़बड़ नहीं है फिलहाल जो पढ़ाया हूँ, लेकिन इतना हार्ड क्वेश्चन आपके बीटीसी डीएलएड के प्रथम सेमेस्टर में नहीं है। ये हुई ना खुशी की बात, है ना, इस तरह का नहीं है, लेकिन सिलेबस में जितना है उससे ज़्यादा पढ़ना चाहिए। फिलहाल पलटी कर देना अगर तुम्हें लगेगा गड़बड़ है तो, हाँ पलटी करके पानी पी लेना, हजम नहीं होगा। चलो इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं है। अखिलेश यादव ये कौन है भैया? भाई ये काहे को हाइड कर रहा है? हाँ <clears throat> दिमाग में घुस जा रहा है जिंदगी भर के लिए, हमारी भी तो यही कोशिश है। ठीक है, तो आपके सिलेबस में जो है अब उसमें चलते हैं, लौट आते हैं, क्योंकि हम लोग बहुत आगे निकल चुके थे, हम्म ओवर हो गया था। आइए अब आपके सिलेबस में क्या है मैं वो बताता हूँ। आपके सिलेबस में ना बिल्कुल चटपटा चटपटा सा है बस। देखिए क्या है, लिखिए बारह नौ और पच्चीस, ये सिलेबस वाला है, इसको पढ़ाता हूँ तो मुझे खुद नहीं मजा आता है। ये इनका एलसीएम बताइए, एकदम बच्चों वाला है। अब बताइए बच्चों वाले से बच्चों वाला क्वेश्चन पूछेंगे तो फिर कहाँ अच्छा लगेगा। Kadir Khan, premium basic math course करना है तो PVR Study ऐप में जाइए, घुस जाइए। हाँ एक बात और बता दें, PVR Study का जो प्रीमियम कोर्स है इस समय उसमें पचास परसेंट डिस्काउंट चल रहा है छब्बीस जनवरी के मौके पर। आप चाहें तो PVR Study ऐप डाउनलोड करके इनरोल कर सकते हैं। बच्चों की लिमिट है उसमें, अगर आप चाहते हैं तो आप कल दिन में जरूर कर लें, दिन भर में, नहीं तो पूरा हो जाएंगे। केवल पाँच सौ बच्चों की सीट है बस, फाइव हंड्रेड, जिसमें से चार सौ बीस बच्चे सुबह तक हो चुके थे, मैंने एक बार देखा था। ठीक है, उसके बाद तो मुझे कोई अपडेट नहीं आई। आइए इसका आंसर तो आप लोग चुटकियों में बता देंगे। हम्म कितना आएगा ये सब छोड़ के हम आगे बढ़ते हैं। आप सबको मालूम है मैंने एलसीएम पढ़ाया है, अब एलसीएम का टॉपिक होता है खत्म। हाँ आप लोग बोरिंग महसूस करने लगते हैं, बै वही मार ढकेले पड़ा है, चलो छोड़ो इसको, हटाओ। कुछ क्वेश्चन दे देते हैं, आप लोग इन्हें घर से कर लीजिएगा, ठीक है, घर से कर लीजिएगा। क्वेश्चन और लिख लीजिए, एक सौ पाँच, एक सौ पचहत्तर, दो सौ पचपन।
आ, इनका एच सी एफ लिख लीजिए। इनको अभ्यास प्रश्न कुछ लोग कहते हैं कि कहाँ से करें, तो करने को तो तुम कहीं भी कर सकते हो, लेकिन अच्छी जगह करना चाहिए, समझ रहे हो। लिखो जल्दी फटाफट, मतलब इनको क्वेश्चन को लिखो जल्दी जल्दी से। हो गया ना। आगे तीस, साठ और नब्बे एच सी एफ। हाँ आ, लिख लीजिए फटाफट, लिख लीजिए लिख लीजिए। उसके बाद इसमें एक टॉपिक है, इसमें भाज्य और अभाज्य वाला भी पढ़ाना पड़ेगा, भाजकता के नियम भी पढ़ाना पड़ेगा, विभाज्यता नियम भी पढ़ाना पड़ेगा। आइए ठीक है, शिल्पा केसरवानी अच्छा है। नौ सौ पचासी, एक सौ अस्सी और तीन सौ बीस, ये तीन सौ बीस है अगर सुनाई पड़ रहा है तो, बाकी इसमें ज़्यादा दिया तो है नहीं। हाँ ये बताइए, भिन्नों का एलसीएम पढ़े हो कि नहीं आप सभी? एलसीएम ऑफ फ्रैक्शन, जैसे पंद्रह बटा सात और तीन बटा पाँच का एलसीएम अगर नहीं पढ़े हैं तो सभी नो लिख लिख के कमेंट करिए, N O N O no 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 no, पूरे कमेंट बॉक्स में धुआं धुआं हो जाना चाहिए, तब बताएंगे। ये भाई यूपी वाले क्या नाम है इनका, बहुत ये चार बीघा में नाम लिखे हैं, माहिरा पंडित, इनको ब्लॉक कर दिया जाएगा। या तो अपना नाम थोड़ा स्वच्छ सुंदर बना के आइए। हाँ नाम बनाने को बोल रहे हैं, मेकअप करने को नहीं बोल रहे हैं, जाके खुद पढ़ो, केवल नाम अच्छा से लगे, मतलब लगे कि हाँ आप इंसान रूप में हैं। देखिए नो की जगह पे ज्यादातर यस आ रहा है। ये वही लोग हैं, कौन से पता है, जब ट्रैफिक में जाम लगा होता है, एक साइड की लेन चलती रहती है, दूसरे साइड की जाम रहती है ना, तो ये जिधर चलती रहती है उधर जा खड़े हो जाते हैं मुंह फैला के। कभी कभी इतना गाली देने को मन करता है, लेकिन क्या किया जाए, मजबूरी। देखें आप रोड पे ऐसा होता है ना, अगर दो लेन है, एक लेन में कार की लाइन लगी है, जाम लगा है, तो बाइक वाला आता है दूसरी साइड में खड़ा हो जाता है सामने, फिर ना वो जाएगा ना जाने देगा। ये हमारे देश में मूर्खों की अधिकता के कारण ऐसा होता है। अगर इसमें से भी कोई है वो सुन रहा है तो ऐसा ना करें, ठीक है। थोड़ा सा सब्र रखें, खुद भी जाने और लोगों को भी जाने दें। उसी में से इसमें से कुछ लोग इस तरह से आ रहे हैं।
नहीं नहीं, किसी को बुरा ना लगे, मैं कुछ बताने के लिए ऐसा बोला था, कुछ सिखाने के लिए, बुरा नहीं मानिएगा। आइए, हाँ कुछ लोग कह रहे हैं कि ये नहीं आता तो मैं बता देता हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा सा चलिए बता ही देता हूँ। आइए मैं बताता हूँ। जैसे अगर तीन बटा सात लिखा है ना और दो बटा नौ लिखा है, इनका करना है एलसीएम, तो इसमें एक सूत्र होता है, वो क्या होता है, पहले ये देखना है कि निकालना क्या है। ऐसे लाइन खींचते हैं, अंशों का और हरों का लिखते हैं, ठीक है। अगर एल यहाँ एलसीएम निकालना है तो आप ऊपर एलसीएम लिखेंगे, नीचे एचसीएफ लिखेंगे, यानी कुल मिला के इसको करने के लिए आपको एलसीएम एचसीएफ दोनों आना चाहिए, दोनों आना चाहिए। तो इसका फाइनल आंसर कोई बताएगा मुझे? अश्वनी कुमार बताइए। देखिए अंशों का एलसीएम, इसमें अंश है तीन, इसमें दो है, तो तीन और दो का एलसीएम थोड़ा विस्तार में मैं लिख रहा हूं क्योंकि हमारी कोशिश सबको समझ में आए। हरों का एचसीएफ तो सेवन और नाइन, इनका क्या करना है, एचसीएफ करना है। तो भैया एलसीएम करना आप सबको पता है, अगर वो संख्याएं आपस में अभाज्य हैं, उनके कोई प्रकार के कॉमन फैक्टर नहीं है, तो सिर्फ उनका गुणा कर लेने पर ही क्या हो जाता है, एलसीएम आ जाता है। तो इनका गुणा करने पे छह आएगा। अगर इनके एचसीएफ की बात करें तो इनमें भी कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा, तो इनका एचसीएफ वन होगा। यानी एलसीएम में अगर कुछ कॉमन नहीं है तो उनका गुणा कर लिया जाता है बस। और अगर एचसीएफ में एचसीएफ में कोई कॉमन नहीं है तो हमेशा एचसीएफ वन आता है। क्यूट फिजा खान तिरसठ आ रहा है, अच्छा ए भैया ई एच सी एफ था राजा, जो लोग तिरसठ बता रहे हैं ना वो गड़बड़ है। एक ऐसी संख्या चाहिए एचसीएफ में जिससे भाग करें तो ये दोनों कट जाएं। तो ये बताओ तिरसठ से कहीं ये संभव है जो लोग 63 बता रहे हैं? अरे गधों, 63 से क्या सेवन कंप्लीटली डिवाइड है? 63 से क्या 9 कंप्लीटली डिवाइड है? एचसीएफ का मतलब होता है फैक्टर, गुणनखंड, ठीक है। तो ये समझ गए, ये वही लोग हैं जो अभी यस यस बोल रहे थे दांत निकाल के, हाँ वही लोग हैं, ये गड़बड़ा रहे। आइए इधर देखिए, बुरा नहीं मानिएगा, कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहना चाहिए। इंसान जिंदगी भर कुछ ना कुछ सीखता है, जिस दिन आपकी क्लास चलाने के पहले हम आपका ये मटेरियल देखे रहते हैं कि आज क्या पढ़ाना है, कितना बेहतर तरीके से पढ़ाना है, उस दिन क्लास बेहतर होती है। और जिस दिन आते हैं डायरेक्ट फाट पढ़ते हैं, उस दिन क्लास आपकी अच्छी नहीं होती। इसलिए कोई भी कितना भी जानता है वो हमेशा सीखता है। अगर हमेशा सीखता है तभी वो आगे बढ़ता है, बेहतर से बेहतर करता है। कोई कितना भी विद्वान हो हर समय सीखता है। हो गया ये। एक बताइए, नौ बटा बारह और तेरह बटा पंद्रह, इनका बताइए एलसीएम। चलिए कोशिश करिए भाई, रुक जाइए अभी, आप परेशान मत रहिए। हाँ चलिए डन। हाँ नहीं बोला था यस, अच्छा ठीक है। देखिए बुरा नहीं मानिए भाई, सॉरी सॉरी, अब आप लोगों से सॉरी बोल रहे हैं और क्या बोले। चलिए आगे बढ़ें। कुछ लोग तो नाराज हो जाते हैं, मतलब आधा मिनट में <clears throat> मनाना भी पड़ता है इन्हें। आर्यन को भैया इनको इंस्टा आईडी दे दो, इनकी ज़िंदगी उसी में है। इनको इंस्टा आईडी दे दो, इनकी ज़िंदगी बस उतने में ही है, उसके आगे इनकी ज़िंदगी का कोई उद्देश्य नहीं बचा है। इसमें भी ऐसे ही करेंगे, अंशों का एलसीएम यानी नाइन और थर्टीन का एलसीएम। यहाँ पे आ जाइए, थोड़ा सा समझ लीजिए। नाइन और थर्टीन में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, और अगर ऐसा होता है तो इनका मल्टीपल हमेशा इनका एलसीएम होता है। तेरह नवैया कितना होता है, थर्टीन नाइन जा वन वन सेवन, तो इनका एलसीएम के लिए गुणा हो जाएगा एक सौ सत्रह। इनका एचसीएफ निकलेगा, इनका एचसीएफ निकलेगा, क्योंकि वो कॉमन नंबर जो दोनों को कंप्लीटली डिवाइड कर सके वो तीन होगी। क्या होगा, तीन होगा, है ना, तो ये तीन हो जाएगा। अब ये आपस में कट जाए वो अलग बात है, हम्म ये कट पिट जाएंगे, हल हो जाएंगे ना। आ, तीन त्रिक का नौ, तीन नौ सत्ताईस, हाँ ये कट जाएगा, सरल हो जाएगा। एक्चुअली ये यहाँ पे सरल कर लेना था, हम लोगों ने थोड़ा सा उल्टा किया है। फिलहाल आंसर गलत नहीं है, थर्टी नाइन आएगा, ये भी सही है, लेकिन इनको हमें ऊपर ही सरल कर लेना था, ठीक है। ऊपर कैसे कर लेना था ये वो भी बता देता हूं। देखिए हमारी कोशिश है हर किसी को समझ में आए, इसलिए मुझे लगता है कि मैं बहुत धीरे धीरे बताता हूं, मतलब चीजों को जल्दी जल्दी मैं खत्म नहीं करता हूं बिना पूरा एक्सप्लेन किए।
इनको आप ऐसे कर सकते थे, तीन त्रिक का नौ, तीन चौक बारह। तो ये रियल का, ए भाई उल्टा ना हो यार, जिंदगी वैसे भी उल्टा चल रही है, तू भी उल्टा हो जा रहा है। ऊपर थ्री आया था, ये तो कटेगा नहीं, ये पांच लिखा हूं, थोड़ा लकवा मार गया, टेढ़ा हो गया, वो अलग बात है। हम्म, कुछ मजा वजा आ रही कि ऐसे ही? हाँ, कुछ गर्मा गर्म बात करें, चटपटी सी का। कुछ लोग कभी कभी कहते हैं बड़ी मजा नहीं आ रही क्लास में, उनके लिए केजार, पवन सिंह, अक्षरा, काजल राघवानी और खेसारी लाल, ये लोग हैं ना मजा वाले, जाके देखो ना। आइए, इनका आप सीधा सीधा गुणा कर लीजिए, उनतालीस आएगा। ए भाई अब तो इसका आंसर बदल जाएगा का, तब तो फिर गड़बड़ था वो, इसका मतलब क्यों? तीन त्रिक का नौ, तीन चौक बारह। हाँ, वो जो इसके पहले हम लोगों ने किया था इसका मतलब वो सही नहीं था। कोई ऐसी गिनती बताइए जो इन दोनों को कंप्लीटली डिवाइड कर सके। इन दोनों को कंप्लीटली डिवाइड करने वाला सिर्फ वन ही हो सकता है। तो ये इसका रियल में आंसर है थर्टी नाइन। वो गलत था जो इसके पहले किया गया था, क्योंकि हम लोगों ने पहले इसको सरल नहीं किया था। ठीक है, इसको पहले सरल कर लेना जरूरी है, मतलब जितना ये छोटे छोटे टुकड़े में हो सके उतना पहले काट लीजिए, तब आप एलसीएम के सेक्शन में आइए। ये इसका आंसर है। इसके पहले जो अभी अभी किया था वो गलत था, क्योंकि इसको हम लोगों ने सरलीकरण नहीं किया था। समझ में आया सभी को? छापिए, फटाफट छापिए। और आप लोग क्लास को लाइक शेयर नहीं करते हैं, ये दिल में ना बड़ी तकलीफ होती है अंदर से, समझ रहे हो ना? मेरी वाली भी कहती है मत पढ़ाया करो, ये लोग सुनते नहीं आपकी एक भी, लेकिन मैं क्या करूं, उसकी बात कभी दरकिनार करके मैं आपको पढ़ाता हूँ, लड़ाई झगड़ा झेल लेता हूँ थोड़ा बहुत, चलिए। लेकिन आप लोग ऐसे हैं कि सुनते हैं नहीं, तो कम से कम क्लास को शेयर तो कर दिया करिए। आइए, इतना हो गया। ये मिटाने वाला थोड़ा एक गड़बड़ है ना, आज इसी में मुझे लग रहा है टाइम बीत जाएगा, क्या करूंगा अब आगे। और इनका एलसीएम बताइए कितना आएगा, इनका कितना आएगा? आ, अच्छा वही आया था, ठीक है ठीक है, सही था, मुझे ध्यान नहीं था, जो भी होगा आंसर। एक चीज याद रहे, मैथमेटिक्स में कोई भी रूल लगा रहे हो, कुछ मात्र नाम मात्र के सवालों को छोड़ दिया जाए तो लगभग किसी भी रूल से करोगे तो सारे सवाल में आंसर एक आता है, आंसर एक ही आता है, चाहे जैसे भी करोगे।
लेकिन परमीय संख्या के बीच परमीय संख्या निकालना, जो कि अभी तक मुझे याद है हाल ही में, उसमें ऐसा नहीं होता है, उसमें अलग अलग हो सकता है। मनदीप डीईटी, चलो ठीक है, इतना हो गया, डन। आइए बात करते हैं। ये 35 और 1717, इनमें आपस में कोई कॉमन मल्टीपल नहीं है। अच्छा एक बात बताओ आप लोग, एक बात बताओ तुम, वो यादों में मरने वाली बात नहीं पूछूंगा मैं, एक बात बताओ कि सहअभाज्य आता है संख्या कि नहीं? हम्म, सहअभाज्य संख्या आप लोग जानते हैं, वही साथ जिएंगे साथ मरेंगे वाले हैं ये लोग, ना हम सुधरेंगे ना तुम्हें सुधरने देंगे। बताइए इनमें कोई दो नंबर, को प्राइम नंबर, को प्राइम नंबर, ए रुक जा, आ, बैटरी इसकी डिस्चार्ज हो गई है, थोड़ा सा रुक जाना, एक मिनट भाई, थोड़ा सा रुक जाना। ये चार्जर यहाँ अल, अल, फंसा के रखा है इन लोगों ने, मैं क्या करूं इनको। चलिए ठीक है, ओके। हाँ तो मैंने कुछ पूछा था, इन लोगों ने बक्का ही नहीं। सह अभाज्य संख्या मैंने पूछा था, सह अभाज्य संख्या बताओ भैया, बता दो बाबू, बता दो राजा, बता दो कितना होगा। हम्म, आर्यन राज आप ही माहिरा हैं, अच्छी बात है कि आप हैं। ये कभी डिवाइड नहीं होगा, ये दोनों डिवाइड हो सकते हैं। डिवाइड करने के लिए हम इनका एचसीएफ से ही हमेशा इनको डिवाइड करते हैं। एचसीएफ मतलब वो बड़ी से बड़ी गिनती जिससे दोनों कट जाए, वो होगी पाँच। तो पाँच अट्ठे चालीस और पचम पच्चीस, ये रियल का नंबर आ गया। इनका एलसीएम कर लीजिए, जो कि आपस में कुछ कॉमन नहीं है तो मल्टीपल हो जाएगा। इनका भी वन आएगा, ठीक है। हाँ रंजीत कुमार, सपना राठौर, बिल्कुल वेरी गुड वेरी गुड। ऐसी संख्याएं जिनमें कोई कॉमन फैक्टर ना हो, जैसे दो तीन और पांच हो गया, दो और सात हो गया। एक चीज और, सह अभाज्य का मतलब इसमें भाज्य अभाज्य से कोई मतलब नहीं होता है। ये शिक्षित लोग हैं, इनमें हिंदू मुस्लिम धर्म का कोई झंझट नहीं है, समझ रहे हो। अब ये कहोगे धर्म वाली कौन सी बात है। अगर आपने हमारी बेसिक क्लास देखा होगा तो मैंने आपको प्रेजेंट टाइम के माहौल के अकॉर्डिंग पढ़ाया था, जिससे आपको समझ में आए, ठीक है। मैंने कुछ इधर का उधर नहीं किया था, लेकिन जो देख रहे हैं सुन रहे हैं देश में मीडिया वाले जैसे लोगों के दिमाग में नफरत भर रहे हैं घुसेड़ घुसेड़ के, उसके आधार पर बताया था, ठीक है। आइए देखिए, आ, जैसे अगर मैंने लिखा तीन और बारह, तो क्या ये को प्राइम नंबर हो सकते हैं?
क्या ये को प्राइम नंबर हो सकते हैं तीन और बारह? नहीं, ये को प्राइम नंबर नहीं हो सकते, इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि इसमें कॉमन फैक्टर है। भाई तीन से काटो ये कट जाएंगे आपस में, ये तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तो एक और चार आ गया। ये ऐसी स्थिति अगर होती है तो वो को प्राइम नंबर नहीं होते। लेकिन बारह और पांच ये को प्राइम नंबर है, ये सह अभाज्य है, इसमें से एक संख्या सम भी है, भाज्य भी है, लेकिन इन दोनों से कंपेयर करते हैं, मतलब कोई ऐसा भी गुणनखंड नहीं होना चाहिए जो दोनों में कॉमन हो। बस। राधा देवी, हर्षिता शर्मा, नेहा मिश्रा, मनवेंद्र सिंह, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा एक और बताइए, क्या तीन और चार ये सह अभाज्य हैं? अगर हैं तो सभी ए लिख के कमेंट करेंगे, ए फॉर एप्पल, और नहीं है तो बी लिख देंगे, बी फॉर बाल, हाँ बाल या बेलन या बहू और बर्तन और बहुत सारी चीज होता है बी से, बीबी भी होती है। आइए हो गया इतना, अब इधर साइड में आइए। सतीश गुप्ता, ठीक है, अखिलेश श्रीवास्तव, अनुपम मौर्य, वेरी गुड। भाज्य संख्या, ठीक है, फटाफट आइए, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, डोंट वरी, बहुत अच्छे साथी हमारे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, मेहनत कर रहे हैं आप लोग। राधा देवी, नरेश, डॉली, शिल्पा केसरवानी, दिव्या तिवारी, ठीक है। तो ये प्राइम नंबर है, जो पी लिख के कमेंट कर रहा है उसका सही है, हम्म? और जो पी के अलावा सी लिख रहा है वो सी से है, सी से क्या? आइए बात करते हैं, जाने दीजिए। देखिए साथियों, ये मुख्य रूप से कैसे पहचानते हैं हम आपको पूरा डिटेल एक्सप्लेन करके बताएंगे। आ, जैसे मैंने आपको फैक्टर पढ़ा दिया है, इसके फैक्टर वन होंगे, टू होंगे और फोर होंगे, है ना, यही तो होगा। किसी के दिल में कोई और बात आ रही तो बता दीजिए कि नहीं इतने तो नहीं होगा और भी होगा, इतना होगा ना। अगर मैं बात करूं इसके फैक्टर के तो कितने हैं भैया, वन होगा और टू होगा। अगर मैं बात करूं इसका फैक्टर तो वन होगा और थ्री होगा। फैक्टर का मतलब गुणनखंड, गुणनखंड आप जानते हैं ना। अमित सिंह पढ़ लीजिए बच्चा, पढ़ लीजिए बाबू भैया राजा, पढ़ लीजिए, काम अच्छा करेंगे तो नाम होता है। हाँ आइए, ये सभी क्या इनके फैक्टर हैं। यहाँ पर आपको कुछ दिख रहा होगा, कुछ का अभी सब कुछ दिखेगा, जो चाहते हो वो भी दिखेगा, बस देखते तो रहो।
इनके ये क्या है, फैक्टर हैं, गुणनखंड है। अब पिछली क्लास में मैंने गुणनखंड बता दिया, गुणनखंड क्या होते हैं। जल्दी जल्दी पढ़ाते हैं, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना, कमेंट नहीं पढ़ेंगे, कसम खा लेते हैं सब लोग की, चलो कमेंट नहीं पढ़ेंगे अब, आओ चलो। हाँ तो क्या है भाई, इनके फैक्टर देखिए तीन है, इनके फैक्टर की संख्या कितना है, तीन है, इनके दो है, इनके भी दो ही है, इनके चार है। ये लॉकडाउन वाले हैं। कौन कौन समझ गया मेरी बात? अरे आप लोग बहुत बड़े खिलाड़ी हो, जान जाते हो। आओ चलो इधर। तो वो संख्या जिसके दो से अधिक फैक्टर ना हो, और वो फैक्टर दो कैसे हो, एक तो वो खुद ही हो, एक तो वो संख्या खुद ही हो, और एक वन हो, बस। ऐसी संख्याएं क्या होती हैं, ये भाज्य नहीं होती हैं। भाज्य नहीं होती मतलब अभाज्य होती हैं, ठीक है। ये क्या होती हैं, अभाज्य होती हैं। बाकी सभी संख्याएं क्या होती हैं, भाज्य होती हैं। बताइए समझ में आया? हम्म, आया समझ में? यानी वो संख्या जिसके एक के और खुद के अलावा कोई दूसरा फैक्टर ना हो, हाँ, एक के और खुद के अलावा कोई दूसरा फैक्टर ना हो, वो अभाज्य संख्या कहलाती है। मतलब एक ऐसा इंसान जो खुद है और उसकी मेहरारू है बस, और लड़का बच्चा नहीं। समझ रहे हो? <clears throat> अब कुछ लोग को तो कुछ और समझ में आ गया होगा, लेकिन जिसके दो चार चिल्लू मिल्लू भी हैं वो क्या है, वो भाज्य है, अभाज्य नहीं है। <clears throat> समझ गए? तो ये क्या है, ये भाज्य है, ये भी भाज्य है, बाकी वो दोनों अभाज्य हैं। सभी को समझ में आया? आया समझ में? यानी वो संख्या जिसके एक और खुद वो संख्या, जो संख्या रहे उसको दोनों को छोड़ दिया जाए तो कोई और फैक्टर ना हो, वो अभाज्य होती है, बाकी सभी संख्याएं भाज्य होती हैं। समझ में आ गया तो बोलिए यस यस यस। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा बहुत चीजें मालूम होनी चाहिए, पहाड़ा वहाड़ा आना चाहिए, काटना पीटना आना चाहिए। आइए बताइए, सबसे पहले सुपर फास्ट तरीके से आप लोग बताएंगे, बहुत ही स्पीड में। आ, ये मैंने नंबर लिखा है सत्रह, तैंतीस और तिरालीस। इनमें कौन सी संख्या अभाज्य है, एक बार कोशिश कर लीजिए। सोनी देवी, अनामिका कुमारी, आपको नहीं आया? आएगा, बुद्धि लगाइए, दिमाग दौड़ाइए, पानी डाल दीजिए ठंडा ठंडा खोपड़ी पे, आने लगेगा।
हर्षिता शर्मा वेरी गुड, बहुत अच्छे। और डॉली, सतीश, सोनी, मनीष, नेहा, ठीक है, आइए वेरी गुड, बहुत अच्छे। भैया हो, चचा हो का ये ये भाज्य है का? हम्म, सब लोग इसको तो बता रहे हो, इनको क्या छोड़ दिए? दिव्या तिवारी जी ने बताया उसको, बहुत अच्छे, वेरी गुड। क्यूट फिजा खान का सही है, क्योंकि इन्होंने दोनों नंबर को देखा, भाई सबका लेके चलना है ना। तो ये दोनों क्या है? अभाज्य है ना, ये दोनों अभाज्य हैं, ठीक है, समझ में आया ना? तिवारी जी टेट के लिए मैथ पढ़ना है तो आप PVR study app download कर लीजिए प्ले स्टोर से, उसमें जा करके आप ज्वाइन कर लीजिए बेसिक बिल्कुल जीरो लेवल से, ठीक है। तो आप ये टॉपिक खत्म करें, हटाएं, समझ गए, खत्म करें ना। अच्छा, जो लोग समझ गए हैं वो थोड़ा सा दिमाग का प्रयोग कर लें, जैसे कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जन्मत वो तो सुजान, और रफरी आवत जात से सिल पर परत निशान। ये बताइए नब्बे और सौ, नब्बे और सौ के बीच कौन कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं? नब्बे और सौ के बीच में कौन कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं? फटाफट बताइए, जल्दी बताइए। चलिए, आप लोग भाज्य और अभाज्य समझ गए हो। देखिए एक चीज समझ लेना, यहाँ अभाज्य और सम संख्या में कोई संबंध नहीं है। सम विषम अलग चीज है, भाज्य अभाज्य अलग है। सबसे पहला जवाब आया है इसमें, आ, उनका नाम है सतीश। सतीश ने पूरा आंसर नहीं दिया है, पूरा आंसर अश्वनी कुमार जी ने दिया है। आ, इन्होंने गलत भी बताया है। अश्वनी जी 91 जो है वो अभाज्य नहीं है, 91 प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि 91 के बहुत सारे लड़के बच्चे हैं छुपे हुए हैं वो, जो कि आप लोगों के नज़र में नहीं आ रहे हैं। कुछ लोग 91 को बताया जा रहा है, देखो इनकी बुद्धि गई है घास चरने। हाँ, 91 जो है वो क्या है, वो अभाज्य नहीं है, क्योंकि 91 थ्री से डिवाइड होती है, नहीं सेवन से होती है, सेवन से होती है, थर्टीन से होती है, हम्म तेरह सत्तर इक्यानबे होता है ना, ठीक है, ठीक है। आइए बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छे आप लोग कोशिश बढ़िया कर रहे हो भाई, हाथ बिक गया, ये मिटाना भी तो पड़ता है इसे। चलो ठीक है, आइए देखिए जो बात कर रहे थे वो देखिए। हाँ, मैंने पूछा कि सौ और नब्बे और हंड्रेड के बीच, देखो मैंने बीच वर्ड यूज किया, इसके जो बीच में आते हैं, आइए मैं सब क्लियर कर देता हूँ। देखो भाई, नब्बे, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, सत्तानवे, अट्ठानवे और निन्यानवे। हाँ, इसमें ये संख्या तो हमें छोड़ ही देना है, ये भी छोड़ देना है, क्यों नहीं, मैंने इनके दोनों के बीच में कहा था कितनी अभाज्य हैं।
आइए, ये डिवाइड है सेवन से, हाँ थर्टीन से, नाइन्टी वन से, बोलो हाँ हाँ, नाइन्टी वन सात से कट जाएगा, तेरह से कट जाएगा और इक्यानबे से भी कट जाएगा नाइन्टी वन। भैया ये तो विश्वविख्यात है, सबसे कट जाएगा, बहुत सारी संख्याओं से कटेगा, दो से भी कट जाएगा, हम्म और किससे कटेगा, कई संख्याओं से कट जाएगा ना। ये मुख्यतः जो संख्याएं हैं मुझे लग रहा है जो किसी से नहीं कटेंगी, एकदम सीता सती गौरा पार्वती हैं, वो कौन सी हैं आइए दिखाते हैं। ये है, आ, ये भी तो है ना नाइन्टी सेवन, हम्म और कौन है, नाइन्टी थ्री भी है, नहीं नहीं, मुझे लगता है कि नाइन्टी थ्री है बट ये है नहीं। देखने में कुछ लोग सीधा साधा लगते हैं, सन्यासी लगते हैं, भगवा कपड़े पहन लेते हैं, लेकिन शाम को लगाते हैं, समझ रहे हो, सही बात बोल रहा हूँ ना, बुरा ना लगे किसी को। तो ये देखने में लग रहा है लेकिन ये है नहीं, ये है नहीं, क्योंकि ये तीन से तो सीधा सीधा कट जाएगा। और फिर कौन है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये किससे कटेगा? कुछ लोग अभी इसमें बहुत सारी संख्याएं निकाल दे रहे थे, ये भी कट जाएगा तीन से, ये भी कट जाएगा बहुत सारी संख्याओं से, और ये ये भी कट जाएगा। तो मुझे तो लग रहा है इसमें केवल एक के दो संख्या मिल रही है, एक दो संख्या मिल रही है। अभी ये लोग पांच पांच संख्या बता रहे थे कि अभाज्य है इसके बीच में, नाइन्टी वन भी बता रहे थे, नाइन्टी थ्री भी बता रहे थे, हाँ नाइन्टी नाइन भी बता रहे थे। कमाल है। आइए देखिए इधर, ठीक है, तो ये पाँच से कट जाएगा क्या? हाँ ये भी कट जाएगा, पाँच एक कम पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, उन्नीस पंचे पंचानबे, वह बड़ी मुसीबत है। तो तो एक ही संख्या बच रही। जो लोग बता रहे हैं कि ये नाइन्टी फाइव है ना बच्चा, हे भैया ये फाइव से डिवाइड है, हाँ पाँच एक कम पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, उन्नीस पंचे पंचानबे होता है। जिनको पहाड़ा वहाड़ा नहीं आता है वो कंफ्यूजन में होंगे। हम्म तो कितनी मिली? सिर्फ और सिर्फ एक मिली। पता नहीं भगवान ये मिलेगी क्यों ना मिलेगी, कोशिश करो, ये भी किसी से कटेगी क्या? इसके भी होगा कोई ना कोई, देखिए ट्राई करिए। तिवारी जी मैं कितनी बार बोलूँ, आप क्या चाहते हैं कि मैं आप ही का कमेंट पढ़ूं? हाँ नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पे आप इंक्वायरी करिए, हमारे साथी लोग आप ही के लिए इंतजार कर रहे हैं, आप उन पे फ़ोन करिए, दिन में बताएंगे आपको। ये किसी से कटेगा क्या?
यानी यही एक है वास्तव में जिसकी हम लोग को तलाश थी, हाँ, जिसका मुझे था इंतजार और इसी के लिए दिल था बेकरार, ये मिल गई। यानी इतनी संख्याओं में से जो मैंने इसमें पूछा था उसका सिर्फ एक ही आंसर था 97। ये लोग क्या बता रहे थे? ये लोग बता रहे थे 91, 93, 95, 97, मतलब सबको बता रहे थे। हम्म, चलो लिख लो फटाफट। तो इस तरह से अगर आपसे कोई पूछे, कहीं पूछे कि 100 और सॉरी 90 और 100 के बीच में कौन सी संख्या है, कितनी संख्या है जो अभाज्य है, तो वो सिर्फ और सिर्फ 97 है। कौन है? 97। एक चीज और समझ लीजिए, कंपटीशन में भी याद रखना काम आएगा। कभी-कभी कंपटीशन की परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि 100, 90 और 100 के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, सिर्फ इतने पूछता कितनी है बस। ऑप्शन दे देगा 1, 5, 3, 7, तो ये चाचा चाची लोग लगा देंगे 8 ही है। हाँ, समझ रहे हो ना? तो ऐसे पूछ लिया जाता है, इसलिए ये जरूरी है, आपको आना चाहिए। इतना लंबा खींचने के लिए बहुत बहुत सॉरी। अब इसको हम रखते हैं किनारे। देखिए हमारी क्लास में आपको कुछ टॉपिक बहुत लंबे लग सकते हैं, मतलब अजीब टाइप के, लेकिन हमारी कोशिश है ना कि इसकी जड़ तक जाया जाए, कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, पूरा डिटेल में, जिससे कि कमजोर से कमजोर जो है ना बचवा और बचिया उसको भी आने लगे। हम्म, चलिए, तो आप सभी भाज्य अभाज्य समझ गए हैं। आप लोग मुझे ये बताइए, सभी जितने भी साथी जुड़े हैं, दो दो अभाज्य संख्या बताइए, दो दो अभाज्य संख्या बताइए, जल्दी करिए, हम आगे टॉपिक बढ़ाते हैं। चलिए, अभाज्य अभाज्य हो गया, इससे ज़्यादा कुछ नहीं बताना है। अगला है भाग विधि से महत्तम समापवर्तक। भाग विधि से महत्तम समापवर्तक। हम्म, उसके पहले थोड़ा और ले लो, दो चार ठीक मिल गया है जब ये रखे हैं। आइए ये बताइए, आपसे पूछा गया है, ये बीटीसी की परीक्षा में पूछा गया सवाल है। क्वेश्चन है 1 से 20 तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, फटाफट बताइए। बीटीसी की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, 1 से 20 तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, बताइए, जवाब दीजिए। हाँ, इस सवाल का जवाब बहुत से साथियों ने बताया है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अजीत चौधरी, ठीक है, रेशमी सिंह, वेरी गुड। और कोई एनीवन? अरे कोशिश तो कर लीजिए, थोड़ा कोशिश कर लीजिए रच्ची भर। आइए, 1 से लेकर 20 तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य संख्या क्या होती हैं, कैसे होती हैं, कितनी सुंदर होती हैं, बता दिया हूं पहले ही, तो बताना तो है नहीं।
आ, और क्या है, एक और बता दो भाई कि एक से बीस तक की सभी भाज्य संख्याएं बताइए। ये भी पूछा गया प्रश्न है। इसका जो सबसे पहला जवाब आया है वो किनका है, मैं उनका नाम जरूर बोलूंगा। इनका नाम है पांडे जी। भाई पांडे जी बहुत अच्छा, वेरी गुड। और पांडे जी के पहले फिजा खान का आंसर आया है, ठीक है, बहुत अच्छे, आप लोग कम से कम कोशिश तो कर रहे हैं। और कोई एनीवन? हम्म, कोई है? आइए देखिए मैं बताता हूँ। इनके बीच में जो अभाज्य संख्याएं हैं एक से बीस तक, मतलब एक से शुरू करना है। एक चीज पहले ये समझ लीजिए कि संख्या जो वन है ना भैया और ये जीरो, ये दोनों ना भाज्य है ना अभाज्य है, ये बिरादरी से बाहर है, समझ रहे हो ना। इनकी कोई जाति धर्म नहीं है, ये ना भाज्य है ना अभाज्य है, याद रखना, ठीक है। बहुत जगह कहीं कहीं पूछ लिया जाता है, बड़ा खतरनाक सवाल है कि वन भाज्य है कि अभाज्य है। चूंकि ये ना भाज्य के नियम का पालन करती है ना अभाज्य के नियम का पालन करती है, इसलिए ये दोनों ना भाज्य है ना अभाज्य है, ठीक है। तो इनकी कहानी शुरू होती है संख्या दो से। संख्या दो से शुरू होती है। कुछ लोग अभाज्य संख्या में वन को काउंट कर लेते हैं जो कि गलत है, वन अभाज्य नहीं है, ठीक है। तो ये दो से शुरू होता है, दो, तीन, पाँच, सात। अब नौ मत लिखना क्योंकि नौ विषम संख्या तो है लेकिन अभाज्य नहीं है, ठीक है। हाँ, ग्यारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह भी नहीं है, उन्नीस। यानी अगर हम बात करें total number of prime number तो एट है। टोटल कितने हैं? आठ। समझ में आया ना? नेहा मिश्रा जी, नेहा जी बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए ये भाज्य संख्या में सम विषम दोनों आती है, तो ये भी वन से नहीं शुरू होगी भाई साहब। ए चाचा लोग इनका देखा पहले, ये लोग भाज्य संख्या में दो को भी काउंट कर रहे हैं, मतलब ये बेचारी सीधी साधी लग रही, इसको कुछ लोग भाज्य में भी घसीट रहे हैं, कुछ लोग अभाज्य में भी घसीट रहे हैं। ये संख्या ऐसी है ना जैसे आ, रावण की नगरी में विभीषण जी थे, राक्षस नगरी में रहते थे लेकिन भगवान रामचंद्र जी की पूजा करते थे। तो वैसे ये क्या है, ये सम संख्या है लेकिन ये अभाज्य है। हाँ, सम संख्या है लेकिन अभाज्य है। जैसे देखिए अर्पणा यादव अखिलेश यादव जी के घर की हैं लेकिन चुनाव बीजेपी से लड़ने गई, समझ रहे हो ना, ऐसे कुछ।
तो ये इसमें समझ गए ना, तो भाज्य संख्या की शुरुआत चार से होती है, तो दो क्या है, दो अभाज्य संख्या। जो लोग इसको भाज्य में लगाए हैं ना, जैसे सोनी गुप्ता का हो गया, नेहा मिश्रा का हो गया और फिजा खान का हो गया, ये लोगों ने दो को दोनों में घसीटा है, ठीक है। तो ये भाज्य में चार हो जाएगा, छः हो जाएगा, आठ हो जाएगा, नौ हो जाएगा, दस हो जाएगा, बारह हो जाएगा, चौदह, पंद्रह भी हो जाएगा, सोलह, अठारह और बीस। समझ में आया ना? यानी इनकी संख्या टोटल कितनी है, ये चार हो गए, ये चार आठ, हाँ आठ तीन ग्यारह, कितना हो गए ग्यारह, कितना हो गए ग्यारह। तो ग्यारह ये आठ ये हो गया टोटल उन्नीस, और एक से लेकर बीस तक बताना था, तो एक ही कहाँ गई? जरा सोचिए किसकी बुद्धि लग रही है, बताइए। हम्म, किसकी बुद्धि लग रही? ये ग्यारह है, ये आठ है, और टोटल एक से बीस तक निकालना था, तो भैया कौन सी संख्या है जो इसमें से गायब हो गई, कोई बताएगा? नेहा, नेहा जी इलेवन नहीं है, इलेवन तो यार इसमें शामिल है ना, इलेवन तो है ना इसमें, इलेवन नहीं है, गलत है। फिजा खान, नेहा गुप्ता, प्रीति यादव, बहुत अच्छे, वन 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 बिरादरी से बाहर है, ये बहुत बड़ा पाप करा है, इसको इसमें से निकाल दिया गया है। वन यानी ग्यारह आठ उन्नीस हो रहा है, और वन एक ऐसी संख्या है जो ना कि भाज्य है ना अभाज्य है, कुछ नहीं है, हम्म, न मेल है ना फीमेल है, ये दूसरे में का है, बीच वाला, समझ रहे हो ना? चलो तो ये हो गया, आप लोग समझ गए। इसमें से कुछ और भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछे हैं तो आप लोग पहले ही फेल हो जाते हैं। हम्म, अभी एक पूछा था, सब फेल हो गए थे। तो एक बार फिर से आप लोग देखिए कौन कौन पास हो रहा है। चलिए बताइए, बताइए ट्वेंटी वन से थर्टी तक कितनी संख्याएं अभाज्य हैं? फटाफट बताइए ईमानदारी से, देखते हैं कितनी बुद्धि आती है आपके पास। चलिए, अरे भाई कल सवा लाइक नहीं कर रहे हो आप लोग, हाँ पानी वानी पी ले, लंच कर दें का, जब तक लाइक ना करोगे अब हम कुछ ना बोलेंगे, एक अक्षर ना बोलेंगे, एक शब्द ना बोलेंगे। आधा से ज़्यादा कोई नहीं लाइक करा है। हम्म, मतलब कि मैं अगर ना बोलूं, एक मिनट देखने दो, तो ये लोग अभी तक केवल फोर्टी फोर लाइक करें बस। फटाफट हर कोई पहले लाइक करिए, उत्तर बाद में बताइए।
जल्दी करिए फटाफट, जल्दी से फटाफट। हाँ तो क्या बताऊं, तो इसके आगे मैं कुछ बता ही नहीं पा रहा हूँ। जल्दी से भाई देखिए, आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, इसे ज़बरदस्ती मत समझिए। अगर मैं आपके लिए क्लास चला रहा हूँ सब कुछ छोड़ करके, हमारी कोशिश है कि यूट्यूब पे आपको बिल्कुल फ्री पढ़ा दें, हाँ सारा सिस्टम लगाएं आपके लिए, तो आपकी भी थोड़ी सी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसका निर्वहन करें, नहीं तो बहुत बड़ा पाप होता है। हम्म, समझ रहे हैं ना? तो इस बात को समझें। आइए हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं, टॉपिक पे। हमारा धर्म था बताना, आप करेंगे या ना करेंगे वो आपके मान सम्मान पे डिपेंड करता है ना। कहते हैं गुरु से कपट मित्र से चोरी, बाकी आगे की लाइन तुम सभी जानते हो। हाँ तो इसमें मैंने पूछा था कि 21 से 30 तक कितनी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं, जिसमें से बहुत से लोगों ने अपनी अपनी राय दिया है। प्रीति यादव बोल रही कि आरती मेरा वाला छाप ली है, दिव्या गुप्ता बोल रही कि नहीं नहीं मेरा वाला छापी है। मतलब लग रहा है इन लोग के पास जब बुद्धि भगवान दे रहे थे तो ये लंच करने चली गई थी। हाँ क्या है, कोई दूसरा क्या छापेगा तुम्हारा? ट्वेंटी वन से स्टार्ट करना है और थर्टी पे ख़त्म करना है, निकालना था केवल अभाज्य संख्या, तो ट्वेंटी वन तो अभाज्य है नहीं। हम्म ये देखो, आ, सहाना परवीन, सहाना परवीन गलत है। ट्वेंटी वन ये थ्री से डिवाइड है, सेवन से भी डिवाइड है, ट्वेंटी वन से भी डिवाइड है, ये अभाज्य नहीं है। ट्वेंटी थ्री है, फिर ट्वेंटी फोर भी नहीं है, ट्वेंटी फाइव भी नहीं है, ट्वेंटी सिक्स भी नहीं है, ट्वेंटी सेवन भी नहीं है, ट्वेंटी एट भी नहीं है, ट्वेंटी नाइन है। बस केवल दो संख्या है जो अभाज्य है। क्यों? सही कहा ना सपना राठौर, सिर्फ दो ही संख्या है जो अभाज्य है। इसमें कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं खतरनाक, इनके नाम मैं बोल दूं, जैसे तो सहाना परवीन की बड़ी बेइज्जती हो जा रही, नहीं बोलेंगे, इन्होंने सारे नंबर बता दिए थे। नेहा वर्मा ने भी सत्ताईस को भी बताया था। नेहा जी सत्ताईस तीन से भी कटती है, तीन नवा सत्ताईस, पहाड़ा वहाड़ा याद कर लीजिए। नौ से भी कटेगी सत्ताईस, सत्ताईस खुद सत्ताईस से कटती है। हाँ और कौन बताया था जिन्होंने गलत किया था? फिजा खान, इन्होंने केवल छब्बीस बताया था। सरिता देवी आपका भी गलत था, और नेहा मिश्रा ने सही बताया था बहुत पहले, पिछले जन्म में इन्होंने बता दिया था। अक्सर लोगों ने सत्ताईस को भाज्य में गिना है, सत्ताईस अभाज्य, ओ सॉरी अभाज्य में गिना था, ये भाज्य है। ठीक है, आगे एक सवाल और भी पूछें कि रहने दें? अब चलिए हटाइए, बहुत हो गया।
बहुत हो गया, बहुत टाइम भी हो रहा लग रहा मुझे। हम्म तो आगे क्या करना भैया इसमें, भाग विधि से एच सी एफ बताना है। भाग विधि से H C F six nine nine और थ्री टू फोर। आइए टॉपिक दिखाइए फिर से एक बार, टॉपिक स्क्रीन पे दिख रहा नीचे, ए बी हमने पढ़ लिया। अब सी नंबर पे आ जाइए, सी नंबर पे आ जाइए। भाग विधि से एच सी एफ, इसको नहीं बताया था ना अभी तक, आ, थोड़ा इसमें स्याही भरना पड़ेगा का, अभी पहले ही बता दिए हैं। अच्छा ठीक है, शिल्पा केसरवानी आगे पढ़ाएं, ठीक है। अब मुझे बताइए, जो लोग काफ़ी छटपटा रहे हैं, सिक्स नाइन नाइन और थ्री टू फोर, इसका एच सी एफ बता दीजिए तो फटाफट बताइए, जल्दी करिए। थोड़ा देर हम रुक रुक के बोलेंगे क्योंकि कुछ लोग बहुत भयानक गाली देते हैं बाद में, कहते हैं इतना तेज तेज बोलोगे तो हम कोई रिकॉर्डर लगाएं का खोपड़िया में जो रिकॉर्ड हो जाएगा। और हमारी एक आदत है बोलने में बहुत तेज, खाने में बहुत तेज और चलने में बहुत तेज। लोग हमसे हो जाते परेशान, समझ रहे हो ना। हम्म चार्जर इसमें लगा ही नहीं। खाने में तेज का मतलब ये नहीं कि हम हमेशा गपर गपर खाते रहते हैं, मतलब दो मिनट में, समझ रहे हो ना। इसी में तो हम टाइम बचाते हैं इतने जगह, बाकी हर जगह टाइम नहीं बचाते हैं। सपना रिपीट हो रहा है। अच्छा एच सी एफ बताया हूँ भाग विधि से, नहीं बताया, आज बड़े बड़े क्वेश्चन करवाएंगे। बताया भी होगा तो इसमें बड़े बड़े क्वेश्चन होंगे। ये क्या बता रहे हैं भाई? हम्म एक आंसर आएगा इसका, जो भी आएगा वन, एक आंसर होगा। ये सब ये चार आठ बारह चौदह पता नहीं क्या क्या बताया जा रहा है। चलो ठीक है, एच सी एफ बताया गया है क्या? कितने लोग कह रहे हैं बताया गया है, रहने दें। हम्म क्या चाहते हो आप लोग, बताएं कि ना बताएं? एक मैं बताऊंगा। देखिए, जब हमें भाग विधि से एच सी एफ निकालना होता है तब हम बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग करते हैं, ठीक है। आइए, जैसे बस ज़्यादा नहीं बताएंगे, टेंशन मत लीजिए, थोड़ा सब्र बना के रखिए। सिक्स नाइन्टी नाइन है, ये थ्री टू फोर है। अगर बताया भी था तो ये अलग है सवाल, बिल्कुल थोड़ा सब्र बना के रखिए, अलग है, ठीक है, ठीक है, अलग है। देखिए इसका भाग इसमें कितनी बार जाएगा, गिनती बड़ी बड़ी है, पेपर में वैसे छोटा छोटा नहीं आता, मैं जो बताया भी था बहुत छोटा छोटा बताया था। देखो भैया, तीन का भाग छः में कितनी बार जाएगा, पहले हम ट्राई करेंगे। तो तीन का भाग छः में दो बार जाएगा, तो हम दो बार ट्राई करेंगे, तो दो बार ट्राई करेंगे तो तीन दूना छः सौ और ये फोर्टी एट, यानी छः सौ अड़तालीस हो जाएगा, ये पक्का है। इनको घटाइए, कितने आएंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे वन, नौ में से चार गया पाँच, फिफ्टी वन आया ना। देखिए मैं क्या बताना चाहता हूँ, जो लोग सोच रहे हैं बताया था कोई दिक्कत नहीं, ये कुछ नया है, देख लीजिए, हजम हो जाएगा। ठंडी का महीना है, गर्मी में होता तो अपच हो जाती है। आइए, तो ये जो फिफ्टी वन आया ना, अब ये अगली बार के लिए भाजक बन जाएगा। मैंने बताया था, याद आ गया, मैंने बताया था कि हम लोग जो हैं आने वाली पीढ़ी के लिए मम्मी पापा बन जाएंगे, हम लोग के जो बच्चे होंगे वो बच्चे हो जाएंगे। अभी के लिए हम लोग के मम्मी पापा तो हम लोग उनके बच्चे हैं, और जो हम लोग के बच्चे होंगे ना वो भी अपने ज़माने के मम्मी पापा हो जाएंगे। मतलब जनरेशन बदलती जाती है ना। ऐसे इसको बताया था, मुझे याद आया, बताया था ना। तो ये फिफ्टी वन भाजक हो जाएगा, अब ये भाज्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भाज्य। ठीक है, अब ये लगभग पाँच या छः बार जाएगा, छः कम छः, छः पंचे तीस। चूंकि मैं बताया था इसलिए ज़्यादा नहीं जलवा रहा हूँ। हम्म, तो ये घटाएंगे तो कितना आएगा भैया? आपको पता है अठारह आएगा, चौदह में से छः गया आठ, एक। अब ये भाजक बन जाएगा और ये भाज्य बन जाएगा। क्यों, सही है ना? अब दो बार जाएगा, ग्यारह में से छः गया पाँच, ये पंद्रह। अब ये भाजक बन जाएगा, ये गिनती यहाँ आ जाएगी, पंद्रह कम पंद्रह। समझ में आ रहा ना सभी को? हाँ, एच सी एफ कितना आएगा? तीन आएगा। तो यहाँ पंद्रह उतार देंगे, तीन पचे पंद्रह। देखिए ध्यान दीजिए, जिस संख्या से लास्ट टाइम डिवाइड हुआ है, जिस संख्या से लास्ट टाइम डिवाइड होकर के जीरो आया है, वही एच सी एफ होती है, याद रखना है। तीन है, क्या है? तीन। जैसे आपने देखा होगा एस एस सी सी जी एल वगैरह का परीक्षा देते हैं तो कई स्टेप की परीक्षाएं होती हैं, year first year, second year, third, fourth, जो भी। तो लास्ट में जो सब में क्वालिफाई होता है उसी को नौकरियां मिलती है। हम्म, समझ रहे हो ना? जैसे अगर आप बीएससी या बीए कर रहे हो तो फर्स्ट ईयर में पास हो गए, सेकंड ईयर में पास हो गए, लेकिन थर्ड ईयर में लटक गए ना तो डिग्री नहीं मिलती। तो वैसे ही है। हो गया, सभी समझ गए। तो ये टॉपिक भी खत्म हो गया। अब एक नया टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग, क्योंकि हमें जल्दी जल्दी खत्म भी करना है। नया टॉपिक का खत्म करना है। हाँ, पहले तो एक ही चीज़ बताओ, पूछे कि ना पूछे? दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताइए। दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताइए, परीक्षा में पूछा गया है। अनामिका कुमारी, ठीक है अनामिका, बहुत अच्छे। मैंने प्रश्न पूछा है, अब कान में तेल डाल के मत बैठ जाइए, बोलिए।
दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जो कि अभाज्य हो। अमित सिंह कहीं करवा दो यार, वही एक काम करवा दो तब भी ठीक है। हाँ कह रहे हैं कि आपकी शादी हो गई है कि नहीं? शादी हो जाती तो रात में यहाँ रहते। कुछ तो दिमाग लगाओ थोड़ा सा यार, अब बड़े हो गए हो। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल वो सब मजाक में था, सॉरी, बुरा नहीं मानना। चलो अभाज्य संख्या, भाज्य संख्या हो गया, भाग विधि से एचसीएफ हो गया, अभी विभाज्यता नियम भी है। अरे ये 99 जो बता रहा है वो गलत है। 99 बड़ी से बड़ी संख्या है लेकिन अभाज्य नहीं है, बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताना था तो 97 है। 97 सही है, 99 गलत है। आगे बढ़े, ठीक है। हम्म बाकी इन्हीं पर आधारित क्वेश्चन है, ज़्यादा आप लोग बोर महसूस कर रहे हैं, थोड़ा बोरिंग सा लग रहा है। अब हम लोग कुछ अलग करते हैं, कुछ अलग क्या करते हैं बताएं। हम्म चलिए, भिन्न को प्रतिशत में बदलना। अब एक नया चैप्टर आपका शुरू हो रहा है, चैप्टर नंबर सेवन है, हाँ चैप्टर नंबर सात, अध्याय सात शुरू हो रहा है, जिसकी शुरुआत हम कल करेंगे ढंग से। आज थोड़ा सा आपको दौड़ाएंगे बस, ठीक है। इसका नाम है प्रतिशत, हिंदी में प्रतिशत, इंग्लिश में परसेंटेज बोलते हैं। प्रतिशत को हम लिख सकते हैं प्रतिधन शत। बताइए सही लिख रहा हूं ना? तो ये क्या है भैया, प्रतिशत है। ओके डन क्लियर। मैं थोड़ा काला टाइप का दिख रहा हूँ भैया, ऐसा क्यों? हम्म एक मिनट रुकिए तो मैं थोड़ा अपने आप को अच्छा बनाता हूँ। ये लीजिए, मॉडर्न ज़माने में थोड़ा अच्छा दिखना ज़रूरी है। थोड़ा बदला कि नहीं? हाँ आइए देखिए, तो प्रतिशत ना, हम्म पहले हम थोड़ा एकदम बहुत ही बेसिक में चलेंगे, कल इसको हम फटाफट पढ़ाएंगे, कल प्रतिशत खत्म कर देंगे। आइए देखिए, जैसे मैंने लिखा हंड्रेड, हंड्रेड का पाँच परसेंट, जानते हो क्या होगा? हंड्रेड का पाँच परसेंट कितना होगा? यहाँ पे लिखा है ना प्रतिशत, मतलब सौ में कितना, बस वही का मतलब है परसेंटेज। जितने का भी परसेंटेज निकालना है उसको सौ सौ के टुकड़े में बांटते हैं और जितना बोलता है उतना ही उसका उत्तर होता है। जैसे सौ का पाँच परसेंट का मतलब पाँच, इसमें कोई नियम नहीं लगाना मैथ का, इसको बुढ़ऊ दादा भी बता लेंगे। और एक अच्छी बात है ना, हमारी क्लास सेवेंटी और एट्टी साल के दादा और दादी जी भी देखते हैं, जिनके आशीर्वाद से हम चल रहे हैं। वो अपने पोतवा को पढ़ाते हैं देख के, कहते हैं एक दिन एक दादाजी फ़ोन किए थे कुंडा प्रतापगढ़ से, आ, पता नहीं आनंद सिंह ऐसा कुछ नाम बता रहे थे, कह रहे थे हमारे ज़माने में तो इतना था नहीं गुरुजी। हम कह रहे आप मुझे गुरुजी मत बोलिए, हम तो आपके नाती पोता समान है। कह रहे थे कि ये बचवा है हमारा छोटा सा पोता, नाम मतलब पोतवा पता नहीं कौन सा नाम बता रहे थे, पोता था उनका, नाती पोता कुछ भी था, उसको पढ़ाते थे, वो भी देखते हैं। तो ऐसा अगर कोई देख रहा है तो उनका हमारा प्रणाम। आइए, हंड्रेड का पाँच परसेंट पाँच, हंड्रेड का पंद्रह परसेंट पंद्रह, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लिख रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन आप समझना। हंड्रेड का दस परसेंट मतलब दस, यानी कहने का ये मतलब है कि सौ का चाहे जितना परसेंट निकालेंगे उसका आंसर उतना आएगा, याद रखना। राहुल जी नीचे नंबर चल रहा है ना, नंबर चल रहा है, आपको दिखता है कि कम दिखता है? दिखता है ना, तो निवेदन है उस पर आप बुझा लीजिए सब अपना जो भी करना है, बाकी तो मैं शुरू से पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है, उस पर करिए। ये समझ में आया? तो भैया हो, अगर आपको पता है कि सौ का पाँच परसेंट पाँच होता है, तो आप मुझे बता सकते हो कि दो सौ का पाँच परसेंट कितना होगा? फिर बताइए, दो सौ का पाँच परसेंट कितना होगा? कोशिश करिए। आइए मैं बताता हूँ। दो सौ को हम लिख सकते हैं सौ धन सौ। ये अभी तो मैं आपको मैथमेटिक्स के रूल में नहीं पटका हूँ, अभी तो मैं सिर्फ और सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ कि मैथ कितना प्यारा लैंग्वेज है, मतलब सब्जेक्ट है, ये बहुत ही व्यवहारिक सब्जेक्ट है। हम्म अगर सब्जी खरीदने गए हैं तो वहाँ भी धनिया, नून, तेल, हल्दी, मिर्चा का हिसाब करना पड़ता है, मैथ का काम वहाँ भी लगता है। जब से इंसान का जन्म होता है, जब तक उसकी अंतिम सांस चलती है, तब तक मैथ का प्रयोग होता है। जैसे ज़मीन पे गिरता है ना, वैसे उसकी जन्म तिथि नोट होती है, भैया फलाने तारीख को फलाने बजे पैदा हुए। हाँ, मैथ का काम लगा ना। जिस दिन आदमी का डेथ होती है, मृत्यु होती है, वो भी आजकल सर्टिफिकेट बनता है, कितना बजे कर, कितना मिनट, कितना सेकंड पर अंतिम सांस लिए, समझ रहे हो? तो मैथ ऐसा सब्जेक्ट है, ये सिर्फ नौकरी के लिए नहीं पढ़ा जाता है, इनमें नौकरी, छोकरी, जिंदगी की कहानी सब कुछ शामिल होती है। इसलिए इसे मज़े में लेकर के पढ़ें, सिर्फ नौकरी के पर्पज से नहीं। आइए, तो हंड्रेड प्लस हंड्रेड कर सकते हैं। हमें निकालना था इसका कितना, पाँच परसेंट, तो भैया सौ का पाँच परसेंट सबको बताया हूँ, ऊपर पाँच होता है, इसका भी पाँच होगा, दोनों जोड़ दीजिए दस हो जाएगा।
इसमें कोई नियम नहीं लग रहा है। आप सोच रहे होंगे ये कौन सी मैथ है, इसमें कोई नियम नहीं लग रहा है। मैंने बताया ना कि 100 का पाँच परसेंट पाँच होगा तो 200 का पाँच परसेंट सौ धन सौ यानी पाँच पाँच दस। अच्छा ठीक है, ठीक है। ये बताओ भाई 500 का पंद्रह परसेंट कितना होगा बिना किसी नियम के? अभी मैं नियम भी बताऊंगा, पहले थोड़ा सब्र रखिए। कितना होगा? हम्म, एक बात और बता दें, दिखा देते हैं, बड़ी खतरनाक लोग परेशान हैं, थोड़ा रुक जाइए, दिखा देता हूँ इन्हें। जो पूरा कंप्लीट मैथ मात्र एक महीने में सीखना चाहता है, 26 जनवरी के विशेष मौके पर आपके लिए एक विशेष तोहफा है। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, आप आज ही प्ले स्टोर से PVR study application download करके जाके इसे ज्वाइन कर सकते हैं। पूरे 50% का डिस्काउंट चल रहा है, ठीक है, पूरे 50% का। अगर चाहें तो जा करके ले सकते हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से आपको यहाँ से मैथ सिखाई जाएगी, यहाँ से ऐसे जोड़ घटाना गुणा भाग से शुरू होगा। एक बार जाके अवश्य ट्राई करें। कुछ भी डाउट है, नीचे नंबर चल रहे हैं ना स्क्रीन पर ऐसे ऐसे, उन पे संपर्क करिए। हमारी जो टीम के लोग हैं वो आपकी भरपूर मदद करेंगे, ठीक है। चलिए इनको हटा दीजिए, इनका काम हो गया ख़त्म। आइए अब अपने टॉपिक पे चलते हैं। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए। तो भैया इसका क्या होगा, इसको आप 100 धन 100 धन 100 तोड़ सकते हो, 5 बार तोड़ोगे और हर एक 100 में से 15 निकालोगे तो पंद्रह पचे पचहत्तर, इसका आंसर होगा 75। कितना होगा? 75। अनामिका कुमारी जी बिल्कुल फ्री, यूट्यूब पे जो भी पढ़ रहा है बिल्कुल फ्री है, इसका कोई पैसा नहीं लगता, आप बिल्कुल परेशान मत होना, कोई पेमेंट नहीं लगता, एकदम फ्री है ये, ठीक है। कुछ भी नहीं लगेगा, ऐसा मत सोचना कि मैं बिल भेज दूंगा अगले महीने। हाँ, कुछ लोग तो ऐसा डर जाते हैं कि यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं अगले महीने ऐसा ना हो बिल आ जाए। हाँ नहीं तो तुम्हारे घर बिल उल नहीं आने वाला, टेंशन मत लो। तो ये समझ गए। अब हम चलिए नियम पे चलते हैं। ये तो मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इनका परिचय करवाया, लेकिन ये हर जगह नहीं काम करता है, ये बुद्धि हर जगह काम नहीं आती जो यहाँ पे लगाया, ठीक है, हर जगह नहीं लगती है। आइए मैं बताता हूँ, इधर देखिए। अगर मैंने कहा कि 320 का 5% बताओ, तो अब यहाँ पर तो वो बुद्धि लगेगी नहीं जो मैंने बताया था, क्योंकि 300 को तो आप 100 धन 100 धन 100 कर सकते हो, लेकिन 20 का क्या करोगे? इसका ये तरीका होता है, जो नंबर होता है उसको ऐसे लिख लेते हैं, गुणा का चिन्ह लगाते हैं, वो गिनती लिखते हैं जितना परसेंट निकालना होता है, और उसको 100 से भाग कर देते हैं, बस ये तरीका होता है। यही होता है कि आप कैसे भी कर सकते हो, ठीक है।
आया समझ में? इनको एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब इनको और भी आप डिवाइड कर सकते हो कितने से भाई, काट दो, पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस, हाँ दो से इनको काट दो तो सोलह आएगा, यानी सिक्सटीन होगा। कितना आएगा? सोलह आएगा। कुछ लोग यहाँ परसेंटेज का चिन्ह लगा रहे हैं जो कि बिल्कुल गलत है। हम खुद इसका परसेंटेज निकाल रहे हैं तो यहाँ प्रतिशत का चिन्ह नहीं लगेगा। हम्म, यहाँ इकाई में लिखा जाएगा, बस जितनी इकाई होगी, यहाँ पे परसेंटेज का चिन्ह उन्ना नहीं लगेगा। ठीक है ना भैया? आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं और बहुत से साथी चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं, क्यों? पचास परसेंट बताइए, बताइए कितना आएगा, जल्दी करिए। नेहा रावत, मैं मीत माही, ठीक है बताइए। आइए मैं बताता हूँ। पचास परसेंट ना, तो सबसे पहले आप वो नंबर लिखिए, गुणा का चिन्ह लगाइए, वो संख्या लिखिए, नीचे सौ से भाग करिए। यही तो तरीका बताया हूँ। इनका एक जीरो कट गया, इनका कट गया, एक इनका कट गया, एक इनका कट गया, यानी थर्टी एट को फाइव का मल्टीपल, तो पाँच अट्ठे चालीस, हासिल चार, पाँच तीन पंद्रह, चार उन्नीस हो गया एक सौ नब्बे आंसर। आनंद पाल, बहुत अच्छे गुरुजी, धन्य हुए हम जो आपके दर्शन पाए। चलिए सरदार मीना, ठीक है, तो आप सभी समझ गए। ये था बीटीसी मैथमेटिक्स ना, डीएलएड का जो गणित है वो इसमें इतना ही है, इससे ज़्यादा तो कुछ भी नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ें, आगे क्या करना है, ठीक है चलिए ये सब आप लोग कर लेंगे। तो इसमें डीटीएल में घुसेंगे कल हम, डीटीएल में कल पढ़ाएंगे, आज तो डीटीएल में ज़्यादा पढ़ना है नहीं। हाँ लेकिन कुछ सवाल आप देख लीजिए जो कल पूछे जाएंगे आपसे। बताइए, संख्या 25 ये 100 का कितना प्रतिशत है, कोई बता पाएगा? कल मैं इन सबको डिटेल में करवाऊंगा। 100 का 25 कितना परसेंट है, है ना अजीब टाइप का, हाँ बताइए। 4% है। बहुत अच्छे भाई आनंद जी, वेरी गुड। लग रहा है कि अब की बार 100 पार। चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, आप लोग ट्राई करते रहिए। कुछ लोग बता रहे हैं 25% है, कुछ लोग बता रहे हैं 4%।
पच्चीस जो है वो कितना परसेंट है, कैसे निकालेंगे आप जानते हैं? कैसे निकालेंगे, कोई जानता है कि नहीं? आइए मैं इसको बता ही देता हूँ, अब लगे हाथ जब आप लोग आ ही गए हो तो बता ही देता हूँ। देखिए मैंने पूछा कि संख्या पच्चीस जो है वो सौ का कितना परसेंट है, यही तो पूछा ना। ए भैया चाचा, परसेंटेज का चिन्ह ना लगाओगे तो गलत है। हाँ, जैसे बारात आई गए और दुल्हन गायब हो गए तो क्या होए, कुछ ना होए ना, वही हाल है। आंसर तो लिख दिए, लेकिन अगर केवल फोर लिखे हो तो गड़बड़ है। ये फोर परसेंट लगाओगे तभी सही है, नहीं तो गलत है। ठीक है, संख्या कह रहा है कि पच्चीस सौ का कितना परसेंट है। हम मानते हैं कि भाई मैथ में माना बहुत जाता है, माना ए परसेंट है, कितना है, ए परसेंट है। तो अभी अभी परसेंटेज में बदलना आपको बताया था, बताया था ना, हाँ बताया था। कैसे बदलते हैं, जो गिनती होती है उसको सौ से गुणा कर देते हैं, हम्म, ऐसे ही तो करते हैं, आप लोग कर लेना, ठीक है।